इस parenting लेक्चर में आप सभी लोगों का स्वागत है। parenting लेक्चर में काफ़ी सारे टॉपिक्स पर अभी तक लेक्चर्स हो चुके हैं। ये उसमें से आगे की कड़ी है, ऐसा मान सकते हैं। इसके बारे में इंक्वायरी भी आई थी, थोड़ी सी चर्चा भी की थी किसी के साथ में, तो फिर हमने सोचा कि इसको एक प्रॉपरली लेक्चर के फॉर्म में organize करते हैं। तो let us hope के it will be useful to all of you. So we start with the PowerPoint sharing. So just give me a second. तो हमारा जो टॉपिक है आज का, home-schooling और not. लेक्चर शुरू करें उसके पहले एक दो डिस्क्लेमर्स हैं। पहली चीज़ तो ये कि मैं ना तो home-schooling के फेवर में या उसके अगेंस्ट में किसी को कुछ एनकरेज कर रहा हूँ। आज के हमारे इस लेक्चर का उद्देश्य ये है कि अगर किसी को home-schooling में इंटरेस्ट है तो किन-किन पहलुओं पर विचार करना जरूरी है ताकि कुछ गलती ना हो जाए। तो ना तो मैं ये कह रहा हूँ कि हमें कन्वेंशनल स्कूलिंग में जाना चाहिए क्योंकि वो ज़्यादा अच्छा है, या मैं ये कह रहा हूँ कि हमको home-schooling करना चाहिए। ये जजमेंट आपको लेना पड़ेगा depending on your needs and depending on your preparedness to put in the energy, time, effort वगैरह वगैरह। दूसरा डिस्क्लेमर ये है कि home-schooling का मुझे डायरेक्ट एक्सपीरियंस बहुत लंबे समय का नहीं है। कुछ महीनों के लिए हम लोगों ने ये ट्राई करके देखा हुआ है और उसके बाद में उसको डिसकंटिन्यू करना पड़ा था, और वो क्यों करना पड़ा था वो शायद आगे जाके क्लियर होगा आपको जब ये लेक्चर में आगे बात चलेगी। तो इस लेक्चर में काफ़ी सारे नेशनलिटी के लोग एक साथ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ऑफ कोर्स इंडिया से काफ़ी सारे लोग हैं, जर्मनी, यूके, न्यूजीलैंड, यूएसए, हर एक कंट्री में home-schooling रिलेटेड अलग-अलग तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर्स और रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। तो मैं जो बात कर रहा हूँ वो एक जनरल लैंग्वेज में होगा, तो आपको थोड़ा इम्प्रोवाइज करना पड़ेगा कि आपकी जो सिचुएशन है, आप जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे इसमें से कितना लागू पड़ता है और वहाँ पे किस तरह से इसको देखा जाना चाहिए।
वैसे ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होगा, काफ़ी जनरल लैंग्वेज में बात होने वाली है, लेकिन फिर भी अगर कुछ ऐसा लगे, अगर किसी को कुछ ऐसा स्पेसिफिक क्वेश्चन हो तो ये लेक्चर पूरा होने के बाद में हम बात कर सकते हैं। There will be a question answer period वो हम लोग अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन होगा तो आप कर सकते हैं, अगर मुझे मुझे मालूम होगा, कुछ जवाब मालूम होगा तो मैं शेयर करूँगा आपके साथ में। सो, हमारा जो लेक्चर होगा उसमें पावर पॉइंट्स इंग्लिश में होंगे और मैं हिंदी में बोलूँगा। और अगर किसी को बहुत ही दिक्कत आ रही हो हिंदी में तो वो मुझे कहे तो फिर बाद में इंग्लिश में क्लैरिटी उसके लिए फिर कर सकते हैं। तो हमारा जो क्वेश्चन है how to conceptualize plan organize and manage a comprehensive home schooling program for educating our children. बच्चों को होम स्कूलिंग के लिए हमें किस तरह से आयोजन करना पड़ेगा, उसमें कॉन्सेप्चुअल उसको सोचने विचारने से लेके और उसके लिए जो plan करना पड़ता है, आयोजन करना पड़ता है, उसको मैनेज करना पड़ता है, सारी चीज़ें के बारे में हमको मालूम होना चाहिए अगर हम होम स्कूलिंग करना शुरू करने वाले हों तो। तो पहले होम स्कूलिंग के बारे में बात करें, उससे अच्छा ये रहेगा कि हम ये देखते हैं कि जो कन्वेंशनल स्कूलिंग होती है उसमें किस तरह से क्या-क्या हो रहा है। यानी कि हम ये दो तीन चीज़ें देखेंगे कि हम हमारे बच्चों को स्कूल क्यों भेजते हैं और बच्चे स्कूलों में एक्चुअली क्या सीखते हैं, उनको क्या जानने को मिलता है। ये अगर हमें मालूम पड़ जाए तो यही हमें होम स्कूलिंग में करना है बेसिकली। तो देखते हैं कि बच्चों को क्या मिलता है स्कूल्स में से, कन्वेंशनल स्कूल जो होते हैं उसमें। तो स्कूल हमें हमें यानी कि हमारे बच्चों को जीवन में कैसे अपने आप को उतारा जाए, लाइफ में कैसे अपने आप को लॉन्च किया जाए, उसके लिए तैयार करने का काम करते हैं। अभी जो निकट भविष्य है उसके लिए भी और आगे के लिए भी। और ये बहुत बड़ा काम है जो कि स्कूलों में होता है। जनरली हम ऐसा सोचते हैं कि स्कूलों में सिर्फ पढ़ाई लिखाई होती है, पढ़ाई लिखाई के अलावा भी बहुत कुछ काम होता है। तो वहाँ पे हमें जो एजुकेशन मिलता है और जो एक्सपीरियंसेस मिलते हैं क्लासरूम में शेयर करके, लेबोरेटरीज में वगैरह वगैरह, होमवर्क वगैरह से, असाइनमेंट से, ट्रिप्स वगैरह जो लगती हैं उससे, और उस एजुकेशन और एक्सपीरियंस का मिला जुला हमको जो नॉलेज मिलता है, जो ज्ञान प्राप्त होता है, जिसके द्वारा हमारा आगे का कैरियर, हमें किस लाइन में जाना है, क्या बनना है, क्या करना है, ये सब निश्चित होता है। तो उस चीज़ को ध्यान में रख के कि हमारा भविष्य में हमें क्या बनना है, हम अभी का हमारा जो एजुकेशन होता है उसके ऊपर ध्यान देते हैं, उस तरह से स्कूल्स का सिलेक्शन करते हैं, उस तरह से सब्जेक्ट्स चूज करते हैं, वगैरह वगैरह। और ये सारी सुविधाएँ हमें स्कूलों में प्राप्त होती है। सोशल स्किल्स, ये एजुकेशन का जो स्कूल में जो एजुकेशन सिस्टम है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा है कि बच्चे सोशल स्किल्स सीखते हैं, अपने उम्र के बच्चों के साथ में कैसे इंटरेक्ट किया जाए, अपने अपने से दो तीन साल बड़े और दो तीन साल छोटे बच्चों के साथ में कैसे बात की जाए। फिर टीचर्स लोग जो होते हैं, अलग अलग टीचर्स होते हैं, उन लोगों के साथ में कैसे इंटरेक्ट किया जाए। ये काम बच्चे हर साल थोड़ा थोड़ा करके धीरे धीरे करके सीख रहे हैं। और ये जो सीख रहे हैं, ये जब आगे चल के 20-25 साल की उम्र में जब वो लॉन्च करेंगे अपने आप को जीवन में, in the work force, in business, तो ये इतने सालों का सीखा हुआ सोशल स्किल वहाँ पे उनको काम में आएगा। क्योंकि ये सोशल स्किल क्लासरूम में नहीं पढ़ाया जाता, ये सीखा जाता है और इसके लिए वातावरण चाहिए। तो स्कूलों में हमें ये वातावरण मिलता है। कई बार हमको ऐसा लगता है कि ये तो बहुत छोटी चीज़ है, लेकिन ये स्कूलिंग का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। To learn social skills at school, ये स्कूल एजुकेशन का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। और कई लोग जीवन में सिर्फ इसी के कारण सफल होते हैं कि उनका सोशल स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स वगैरह वगैरह, इंटरेक्शन, ये उसमें उनको मास्टरी हो जाती है स्कूल में धीरे धीरे स्कूल सिस्टम में से निकलते हुए। गेम्स एंड स्पोर्ट्स, जिसको गेम्स और स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट होता है उनके लिए बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड वे में वहाँ पर स्कूल्स में पूरी सुविधाएँ होती हैं। जैसे आपने देखा होगा कि अलग अलग सीजन के अलग अलग गेम्स होते हैं। फिर अगर आपका स्कूल की टीम में सिलेक्शन होता है तो पहले एक ही सिटी के अंदर टूर्नामेंट्स होते हैं, सो इंट्रा सिटी टूर्नामेंट्स होंगे। उसके बाद में फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे you know दो सिटी के बीच की टीम्स के बीच में कंपटीशन होती है। फिर डिविजनल लेवल पे टूर्नामेंट्स होते हैं। फिर डिवीजन की टीम बनती है तो वो इंटर इंट्रा स्टेट और फिर इंटर स्टेट, फिर नेशनल लेवल पे, ऐसा एक के बाद एक के बाद एक बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड वे में सब काम होता है। और वहाँ पे जो कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट मिलना चाहिए वो हमको मिलता है, जो रिसोर्सेज मिलना चाहिए वो मिलते हैं, आगे जाने के लिए जो सुविधाएँ होनी चाहिए, जो स्कोप मिलना चाहिए वो भी मिलता है। तो ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है कि हमको स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करने का और उसमें आगे अपना जो स्किल्स हैं वो दिखाने का हमको एक स्कोप मिल रहा है। और ये स्कूल है तो हो सकता है।
फिर कई सारी cultural activities, dance, music, drama, festivals और बहुत बड़ा लिस्ट है, just to name a few. इन सब चीज़ों का का हमें डायरेक्ट एक्सपीरियंस वहाँ पे होता है। ये सारी एक्टिविटीज़ कई बार वॉलेंट्री बेसिस पे हमें करने का चांस मिलता है बच्चों को, और कई बार कंपलसरी भी होती है, ताकि बच्चों को थोड़ा एनकरेज किया जाए कि भाई आपने कभी नहीं किया, अगर आपको हिचक होती है तो भी कीजिए, आपका ही क्लास है, अपनी क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं, फ्रेंड्स लोग, उनके साथ में आप बिना संकोच के कर सकते हैं। तो उसमें से उनको उनका मन में से डर चला जाता है और उनको प्रोत्साहन मिलता है और फिर और आगे बढ़ने की उनको इच्छा होती है। और ये ऐसी नई नई चीज़ें हैं कि एक बार अगर ये स्किल उनको आ जाती है ये सब एक्टिविटीज़ में, तो फिर और आगे बढ़ने में उनको जोश मिलता है इन सब चीज़ों से। अगर कभी कुछ किया ही नहीं तो पता ही नहीं चलेगा कैसे करते हैं और मन में डर बैठा रहेगा। तो ये स्कूल है तो हमको ये सब चीज़ें वहाँ पे करने की सुविधा है और साधन भी है। फिर एक बहुत बड़ी चीज़, cultural and national identity, a belongingness to the culture and the country. हमारी संस्कृति के साथ में जुड़ने का अवसर हमें मिलता है सबसे पहले स्कूल में। जो अलग अलग त्यौहार होते हैं, जो अलग अलग ओकेजन्स होते हैं, जिनको स्कूल में एक अलग तरीके से मनाया जाता है, और बच्चा बहुत छोटा होता है, उसको कुछ भी मालूम नहीं होता, तब से उसको उसमें जुड़ने का चांस मिलता है। उसी तरीके से देश प्रेम की भावना, इसका बीज भी बच्चों को स्कूल में ही मिलता है, और ये कितना महत्वपूर्ण है वो आगे जाके हम देखेंगे। ये सारी बातें is not part of the curriculum but it is actually part of the school activities. और वो करते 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 जब बच्चा 20 22 25 साल का होता है तो उसमें देश प्रेम की भावना जगती है, कल्चर के साथ में, संस्कृति के साथ में एक अपना उसका एक रुझान पैदा होता है, और ये सब बहुत ज़रूरी है हमारे खुद के व्यक्तित्व के विकास के लिए। तो ये सब हमें स्कूल में मिलता है। और इसके बाद में देश प्रेम की भावना, पेट्रियोटिज्म, जिसके बिना तो बहुत सारी चीज़ें हो ही नहीं सकती, उसको भी देखेंगे आगे। फिर हमें एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट मिलता है। प्रतिस्पर्धा करने के लिए जो एक माहौल होना चाहिए, अगर वो माहौल नहीं होगा तो we may not be able to get to our best. उसके लिए जो माहौल होना चाहिए वो हमें स्कूल में मिलता है। फिर वो एकेडमिक एक्टिविटी हो, कुछ सोशल हो, जैसे कि कोई डिबेट कंपटीशन वगैरह में जाते हैं तो वहाँ पे हमको कुछ करने को मिलता है, या फिर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ हो, या कुछ आर्ट्स का हो, हर जगह हमें आगे बढ़ने के लिए ये एक एक हमको ये स्कोप मिलता है because of the competitive environment, आगे बढ़ने के लिए और अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए।
फिर स्कूल में बहुत बड़ी चीज़ यही है, अप्रोप्रिएट रिसोर्सेज वहाँ पे होते हैं। ये सारा का सारा काम एजुकेशन मिनिस्ट्री ने किया होता है हमारे लिए, जिसका हमको शायद इतना ख्याल नहीं होता, लेकिन उन लोगों का पूरा बनाया हुआ सिस्टम है कि टीचर्स कैसे होने चाहिए, उनका कितना क्वालिफिकेशन होना चाहिए, स्टूडेंट टू टीचर रेशो क्या होना चाहिए, फिर एक दिन में कितने लेक्चर्स किस किस सब्जेक्ट के होने चाहिए, ये पूरा का पूरी व्यवस्था, इवन इंक्लूडिंग उनका इवेल्युएशन के सब कुछ पूरा सिस्टम मिनिस्ट्री ने बनाया होता है और उसके हिसाब से हर एक स्कूल को चलना पड़ता है। तो हर एक स्कूल में स्पेशलिस्ट टीचर्स होते हैं, अलग अलग सब्जेक्ट को पढ़ाने के लिए अलग अलग स्पेशलिस्ट टीचर्स को हायर करना पड़ता है और ये स्कूल में हमको दिखाई देता है कि हर सब्जेक्ट के लिए अलग अलग टीचर्स होते हैं। उसी तरीके से equipments, whether it is sports equipment और लेबोरेटरी इक्विपमेंट और अदर एक्टिविटी इक्विपमेंट, कुछ म्यूजिक का इक्विपमेंट हो, कुछ भी हो, वो सब इक्विपमेंट हमको वहाँ पे मिलते हैं। लेबोरेटरीज, उसमें हमको सब जो प्रयोग करने के लिए जो प्रयोगशाला होनी चाहिए वो सारी सुविधाओं के साथ में प्राप्त होती है। वर्कशॉप्स वगैरह, जैसे वुड वर्क है या कुछ दूसरे तरह के वर्कशॉप्स होते हैं, वो सब हमको वहाँ पे मिलते हैं। थिएटर हॉल, ऑडिटोरियम हॉल, कुछ गेट टुगेदर वहाँ पे करना हो बच्चों का, असेंबली वगैरह के लिए असेंबली हॉल, ये सारी सुविधाएँ उपलब्ध होती हैं। Classrooms properly laid out, properly space वाले, जहाँ पे लाइट वगैरह भी ठीक से हो, आवाज़ भी ठीक से हमको मिले, बोर्ड वगैरह हो, सब चीज़ों का ध्यान रख के क्लासरूम बनाए जाते हैं। ग्राउंड्स वगैरह फॉर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़, अलग अलग स्पोर्ट्स के लिए अलग अलग ग्राउंड्स, ये सारी सुविधाएँ स्कूल में हमें सहजता से प्राप्त होती है। Nationally and internationally recognised certificates and accreditation. तो जब हम यूनिवर्सिटी में जाते हैं, कॉलेज में जाते हैं, तो आगे की पढ़ाई के लिए हमें स्कूल में से जो सर्टिफिकेशन चाहिए और जो भी कुछ एक्रेडिटेशंस चाहिए वो हमें स्कूल में सहजता से प्राप्त होते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ी चीज़ है जिसके लिए हमें, और एक ये भी कारण है बच्चों को हम स्कूल क्यों भेजते हैं कि भाई माता पिता को थोड़ा टाइम भी मिलना चाहिए, तो बच्चे स्कूल में होते हैं और ख़ास करके मम्स जो कि हमेशा बच्चों के पीछे इतने बिजी होती हैं, तो उनको दूसरी एक्टिविटी करने के लिए समय मिलता है। जैसे जब बच्चे लोग पाँच साल से कम उम्र के होते हैं तो लगभग लगभग पूरा समय मम्मी के साथ में ही होते हैं, लेकिन फिर जैसे जैसे प्राइमरी में जाता है तो छः घंटे के लिए फ्री मिलता है, सेकेंडरी में जाता है, हायर सेकेंडरी में तो आठ घंटे के लिए फ्री होते हैं मम्मी। तो ये जो फ्री होने का जो समय है ये भी कब मिलता है पेरेंट्स को कि बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो हमको समय मिलेगा। ये सारी बातें इसलिए बताना जरूरी है कि जब हम प्लानिंग करेंगे तो इन सब बातों को ध्यान में रख के plan करेंगे।
So what is home schooling? इसके बारे में कई सारे लोग मेरे पास में पिछले कई सारे सालों में आ चुके हैं और बात करने के लिए कि हमें हमारे बच्चों को घर पे पढ़ाना है, स्कूल में कुछ ठीक से ये नहीं होता, वो नहीं होता। तो जनरली लोगों का कॉन्सेप्ट ये है कि बच्चों को स्कूल में से उठा के घर पे पढ़ाना शुरू कर दें तो उसको होम स्कूलिंग कहते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। होम स्कूलिंग का मतलब है कि हमने बच्चों को स्कूल से तो उठा लिया, लेकिन बच्चों को जो पूरा पूरा एजुकेशन मिलना चाहिए उसके लिए जो घर पे जो सुविधा जो बनानी पड़ती है, जो रिसोर्सेस होने पड़ते हैं, वो सब जमाने के बाद में जब उनको पढ़ाना शुरू करते हैं तब उसको होम स्कूलिंग कहते हैं। और होम स्कूलिंग का मतलब ऐसा जरूरी नहीं है कि घर के अंदर बच्चों को पढ़ाया जाता है, ये सारा काम घर के बाहर भी किया जाता है और जनरली घर के बाहर ही होता है, कोई दूसरी जगह पे, जैसे कि स्कूल में सब चीज़ें मिलती है, हॉल्स वगैरह, वैसे हमको प्राइवेटली हॉल्स वगैरह हायर करना पड़ता है, ग्राउंड्स वगैरह हायर करना पड़ता है और वहाँ पे ये सब काम होता है, लेकिन not in the proper traditional school environment, it is in our own environment. So this is home schooling, okay. Not doing conventional schooling, जो रोज का जो होमवर्क, एक्सरसाइज वगैरह वगैरह जो रोज सुबह छोड़ने जाओ, रोज दोपहर में लेने जाओ, वो सब बंद हो जाता है, लेकिन वैसा ही कुछ शुरू होता है। तो फिर से हम उसी प्रश्न पे आते हैं जहाँ से हमने लेक्चर शुरू किया था, how to conceptualize, plan, organize and manage, including execution and evaluation etcetera, a comprehensive home schooling program for educating our children. और इसमें कॉम्प्रिहेंसिव के लिए के नीचे अंडरलाइन किया हुआ है, उसमें उन सारी बातों का समन्वय होना चाहिए जो कि बच्चे के विकास के लिए जरूरी है। This is what it means. कुछ भी छोड़ नहीं सकते, क्योंकि हम अपने भविष्य, बच्चों के भविष्य के साथ में खिलवाड़ नहीं कर सकते, इसलिए तो हमें अपने बच्चे के होम स्कूलिंग के लिए जो प्रोग्राम बनाना होगा, उस प्रोग्राम को सोचने विचारने के लिए, फिर उसको plan करने के लिए, फिर उसको organize करने के लिए और फिर उसको manage करने के लिए हमें क्या-क्या करना पड़ेगा, वो कैसे करेंगे। तो फिर वही सब बातें जो अभी तक हमने स्कूलों में देखी थी, एक एक करके फिर से उसको लेते हैं, क्योंकि लगभग लगभग वही सब बातें हमें सोचनी पड़ेगी फिर से, लेकिन एक लर्निंग एनवायरनमेंट थोड़ा अलग होगा। बाकी उन सारी बातों का ध्यान रखना पड़ेगा जो मैंने आपको अभी बताई थी, तो उसी सीक्वेंस में फिर से लेते हैं उसको। Preparing children for life as it unfolds and particularly in future. तो बच्चों की जीवन को अभी इस समय किन चीजों की जरूरत है और भविष्य में किन किन चीजों की जरूरत पड़ सकती है, उसको ध्यान में रख के आपके होम स्कूलिंग का प्रोग्राम आपको डेवलप करना पड़ेगा।
उसमें ऐसा नहीं सोच सकते कि अभी चालू करके देखते हैं, दो चार साल के बाद में देखेंगे, अगर जमेगा तो करेंगे, नहीं तो फिर कुछ छोड़ देंगे। ये नहीं हो सकता उसके अंदर। इसलिए शुरू करने के पहले ही आपको वो सब सोचना पड़ेगा जो ऑलरेडी स्कूल में चल रहा है और लगभग लगभग स्कूल सिस्टम के पैरेलल आपको चलना पड़ेगा। देखिए, ये लेक्चर सुनते सुनते शायद आपको ऐसा लगेगा कि I am being very hard on this home schooling subject. ऐसा नहीं है। मैं उसको ज़बरदस्ती ऐसा बहुत हार्ड बनाने का प्रयास नहीं कर रहा कि होम स्कूलिंग बहुत डिफ़िकल्ट है और कन्वेंशनल स्कूलिंग बहुत ईजी है, ऐसा नहीं है। लेकिन हम कहीं गलती ना कर दें और हमको सावधानी से इसको देखना है, इसके लिए उसको एम्फेसाइज करने के लिए मैं इस तरह से इस लेक्चर को प्रेजेंट कर रहा हूँ। बाकी निर्णय तो हमको ही लेना है कि कौन सा ज़्यादा अच्छा है, होम स्कूलिंग या कन्वेंशनल स्कूलिंग, उसमें हमको किसी दूसरे को पूछने की ज़रूरत नहीं है, वो तो हम खुद ही सोचेंगे। और मेरी भी बात आपको सुनने की ज़रूरत नहीं है, मैं भी आपको बताने नहीं वाला कि कौन सा ज़्यादा अच्छा है, सोचना आपको ही पड़ेगा। लेकिन अगर होम स्कूलिंग के लिए तैयारी करनी हो तो क्या करना पड़ेगा, ये आज का टॉपिक है, तो इसलिए मैं वो सब चीज़ें आपको बता रहा हूँ। तो बच्चों की लाइफ, ये जो लाइफ को जो मैंने कैपिटल रखा हुआ है, इसके पीछे कारण है। हमको ये तो पता ही नहीं है कि बच्चे की लाइफ में क्या होने वाला है और उसके लिए उसको कैसे तैयार किया जाए। तो आप ये बोल सकते हो कि वो तो स्कूल वालों को भी नहीं मालूम, बात सही है, लेकिन स्कूल का जो काम है वो एक सिस्टम के हिसाब से चलता है। तो सिस्टम के हिसाब से चलने वाला काम तो सिस्टम के हिसाब से चलेगा और सभी लोगों को सिस्टम का हिस्सा बन के काम करना पड़ेगा, उसमें से जो मिल गया सो मिल गया। लेकिन जब होम स्कूलिंग करेंगे तो वो सिस्टम नहीं है, उसमें तो आप खुद सब कुछ करने वाले हो, आपके हिसाब से सब कुछ चलेगा। तो अगर कुछ गलती हो गई तो आपके सिर पर, और कुछ बढ़िया हो गया तो उसका आप क्रेडिट ले सकते हो, लेकिन उसको हम भरो, किसी के भरोसे पे नहीं छोड़ सकते, उसको हमको सोचना पड़ेगा। तो ये बच्चों को फ्यूचर के लिए तैयार करने के लिए आप होम स्कूलिंग कर रहे हैं, इस बात को ध्यान में रख के होम स्कूलिंग का प्रोग्राम शुरू कीजिए। ओके, उनको सिर्फ स्कूल से मुक्ति दिलाने के लिए होम स्कूलिंग नहीं कर रहे, ऐसा मत सोचिए, ऐसा है भी नहीं। फिर education, experience and knowledge for a chosen career path. अभी हमको मालूम नहीं है कि हम अपने बच्चे को क्या बनाने वाले हैं, उसको हम डॉक्टर बनाने वाले हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट बनाने वाले हैं, कोई एग्रीकल्चरिस्ट बनाने वाले हैं, किसान बनाने वाले हैं, कोई म्यूजिक टीचर बनाने वाले हैं, स्पोर्ट्स टीचर, हमको कुछ भी पता नहीं है। तो हमको थोड़ा बहुत मालूम होना चाहिए कि हमारे बच्चे का रुझान किस तरफ है और उस तरह से हमको पूरा plan करना पड़ेगा। और सभी चीजें, education, experience and the ultimate knowledge, ये तीनों चीजों को ध्यान में रखते हुए हमको पूरा plan करना पड़ेगा कि बच्चे को एजुकेशन भी मिले, इंफॉर्मेशन वगैरह, उन उसको ट्रायल करने के लिए, जो एक्सपीरियंस करने के लिए जो जो भी कुछ हमको सुविधा चाहिए, जो भी कुछ साधन चाहिए, उसका भी प्रयोजन उस, उसका हो, और उसमें से उसको जो नॉलेज मिलना चाहिए, which is what is going to retain for future, वो भी उसको मिलना चाहिए। तो ये इस तरह से उसके कैरियर पाथवे को ध्यान में रखते हुए हमको करना पड़ेगा।
Social skills. Now this is very very important subject for home schooling. जब हम बच्चे को स्कूल में भेजते हैं तो हमें अलग से कुछ तैयारी नहीं करनी पड़ती कि बच्चे को सोशल स्किल डेवलप करने के लिए क्या करें, वो तो उसको ऑलरेडी मिल ही रहा है। एक्चुअली कई बार तो हमको मालूम भी नहीं होता कि ये स्कूल में हो रहा है, कि बच्चे की सोशल स्किल में कितना सारा इंप्रूवमेंट हो रहा है, इन्हांसमेंट हो रहा है, सब सीखने को मिल रहा है उसको। लेकिन जब हम होम स्कूलिंग शुरू करेंगे तो हमें समझ में आएगा कि हमारा बच्चा लोगों से मिल नहीं पा रहा, ना तो अपने उम्र के बच्चों से मिल पा रहा है, ना अपने उम्र से एक दो साल छोटे या एक दो साल बड़े बच्चों से मिल पा रहा है। तो उसके लिए आपको ऐसे पेरेंट्स का एक ग्रुप बनाना पड़ेगा कि जिसमें हम उम्र बच्चे हों और वो रेगुलर बेसिस पर एक दूसरे से मिले, हफ्ते में तीन चार बार कम से कम। और ये होम स्कूलिंग हो या कन्वेंशनल स्कूलिंग हो, उसका बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, इसको इग्नोर नहीं कर सकते। इसको अगर इग्नोर कर दिया तो आपके बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट अटक सकता है और उसका पता चलेगा आपको जब वो when he will launch himself or herself in the world at the age of 20, 25 or whatever. तो जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, इंटरपर्सनल स्किल्स हैं, जो दूसरों के साथ में कैसा बातचीत करना, कैसा व्यवहार होना चाहिए, कैसे अपना काम निकलवाने का, दुनिया में जो भी कुछ चल रहा है और कुछ बढ़िया बढ़िया तो चल नहीं रहा, बहुत सारा मारा मारी चल रहा है, तो इस मारा मारी वाली दुनिया में जो भी कुछ चल रहा है वो हमको सीखने के लिए जगह तो चाहिए, कहीं ना कहीं पे जाना तो पड़ेगा। जैसे कि अगर हमको किसी करप्ट व्यक्ति के साथ में कैसे इंटरेक्ट करें, ये अगर सीखने का हो तो कहाँ सीखने जाएँगे, उसके लिए कोई अलग से क्लास तो चलती नहीं है। कोई गलत तरीके से जो व्यवहार कर रहे होते हैं, जो दादागिरी कर रहे होते हैं, या कोई कनिंग लोग होते हैं, उनके साथ में कैसे इंटरेक्ट करना या अपना काम किसी से निकलवाने का, ये सब के कोई अलग से क्लास तो होता नहीं है। ये तो हम लोगों के साथ में मिलते जुलते सब सीख लेते हैं। तो बच्चों को एक प्रॉपर सोशल इंटरेक्शन के लिए एनवायरनमेंट मिले, इसका प्लानिंग होम स्कूलिंग में करना बहुत जरूरी है। अगर आप ये ना कर पाए तो होम स्कूलिंग से दूर रहिए। बाकी सब कुछ कर सके और ये ना कर सके तो home schooling is not a good idea, not a good idea at all. और जब हम लोगों ने हमारे बच्चे का होम स्कूलिंग शुरू किया था और उसको बहुत अच्छे से organize किया था, सब कुछ करना शुरू किया, और हमारी जो गाड़ी आके अटकी थी वो यहाँ पे आके अटक गई थी। We were not able to get people together. जहाँ पे उसको जो सोशल एनवायरनमेंट मिलना चाहिए था वो मिले, उसके लिए हम कुछ नहीं कर पा रहे थे, तो हमको उसको बंद करना पड़ा और स्कूल में भेजना पड़ा। उसके बाद में मालूम पड़ा कि अगर थोड़ा और प्रयास करते तो शायद उसको भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते थे, लेकिन ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं थी, मोटिवेशन नहीं था, तो शायद नहीं कर पाए। तो ये सोशल स्किल बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, उसको हमेशा ध्यान में रखिएगा।
Games and sports. Games and sports का ऐसा होता है कि आप ऐसा डिसाइड नहीं कर सकते कि आपको अपने बच्चे को कौन सा गेम्स या स्पोर्ट्स में उसको पार्टिसिपेट करवाना है। ये उस पर निर्भर करता है कि उसको क्या अच्छा लगता है। उसको शायद कोई ऐसी चीज़ अच्छी लगती हो जो आपके लिए बहुत ही इनसिग्निफिकेंट हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको उसमें खेलने देना चाहिए, क्योंकि उसी से उसका विकास होने वाला है। क्योंकि गेम्स एंड स्पोर्ट्स में जब बच्चा पार्टिसिपेट करता है तो उसके बहुत ही दूरगामी परिणाम मिलते हैं और बहुत अच्छे परिणाम मिलते हैं। जब वो अपने आप को दुनिया में लॉन्च करता है, वर्क में in the work environment, business environment, वहाँ पे ये जो गेम्स एंड स्पोर्ट्स में उसका जो ट्रेनिंग हुआ होता है, उसका बहुत ज़बरदस्त उसका, उसको फ़ायदा वहाँ पे मिलता है। तो अलग अलग गेम्स एंड स्पोर्ट्स में उसको पार्टिसिपेट करने के लिए आपको उसका, उसको organize करना पड़ेगा। अलग अलग सीजन में अलग अलग गेम्स के लिए, स्पोर्ट्स के लिए उसको एनकरेज करना पड़ेगा। और दूसरा एक प्रॉब्लम इसमें ये होता है, इसको प्रॉब्लम नहीं बोल सकते लेकिन ये सिचुएशन है कि इस साल बच्चे को ये गेम अच्छा लगा, उसने सब सीखना शुरू किया, हम उसके लिए सब गियर वगैरह खरीद के लेके आया, बहुत सारा खर्चा भी कर दिया, अगले साल उसको वो नहीं अच्छा लगता, अभी कुछ और अच्छा लग रहा है, और ये बिल्कुल सामान्य है। तो बच्चों को अलग अलग गेम्स और स्पोर्ट्स में जैसे जैसे वो बड़े होंगे उनको इंटरेस्ट चेंज हो सकता है, और वो होने दीजिए, और अल्टीमेटली वो उसको एक या दो चीज़ अच्छी लगेगी, फिर उसके अंदर धीरे धीरे करके वो आगे इंप्रूवमेंट करके और कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स में शायद जाएगा। तो इसका पहले से प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि कौन सा स्पोर्ट्स में वो जाएगा, लेकिन उसको हर एक का एक्सपोजर देना जरूरी है। तो इसके लिए आपको प्रयोजन करना पड़ेगा, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Games and sports, cultural activities, dance, music, drama, festival वगैरह वगैरह, इन सब चीज़ों को जैसे स्कूलों में होता है उससे भी बढ़िया तरीके से होम स्कूलिंग में किया जा सकता है। जितने भी पेरेंट्स आपके साथ में होंगे उन सबके साथ में मिलके आप इसका आयोजन करके और और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से जो लोकल जो भी कुछ इंपॉर्टेंस के जो कल्चरल जो भी कुछ इवेंट्स होते हैं उसको और भी अच्छे तरीके से होम स्कूलिंग में किया जा सकता है। और हर एक चीज़ का बहुत इंपॉर्टेंस है, और हो सकता है कि इसमें से आगे आपका बच्चा निकल जाए, बाकी का सब छोड़ के, और इसमें कुछ कैरियर बना डाले, तो ये इसमें एक्सपोजर बहुत जरूरी है। कल्चरल एंड नेशनल आइडेंटिटी, अब जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि हमारी संस्कृति के साथ में हमारा रुझान और जुड़ाव और देश प्रेम की भावना जिसका कि बीज स्कूल में ही पड़ता है, ये काम हमको बच्चे के लिए होम स्कूलिंग के द्वारा कैसे होगा वो सोचना पड़ेगा। क्योंकि कई सारे कैरियर ऐसे होते हैं, उसको कैरियर कहें तो कैरियर पाथ या एक मिशन कहें तो मिशन, उसमें देश प्रेम की भावना होना बहुत जरूरी है। जैसे कि डिफेंस के जॉब्स हैं, मिलिट्री, पॉलिटिक्स में जाना हो, बहुत सारी सिविल सर्विसेज। ये सिविल सर्विस में जो लोग जाते हैं अगर आप उन लोगों से पूछिए जिनकी ट्रेनिंग चल रही होती है, जो नए नए निकल के जॉब में आते हैं, कि आपने सिविल सर्विस में क्यों गए, लगभग लगभग सभी लोग यही बोलेंगे हमें देश की सेवा करनी है। फिर आगे जाने के बाद में खराब माहौल के कारण उनका सब कुछ बदल जाता है और वो करप्शन और ये वो सब हो जाता है, वो बात की बात है। लेकिन जब शुरू करते हैं तो भावना तो बहुत अच्छी होती है और देश प्रेम की भावना से ही लोग इसमें जाते हैं। तो ये देश प्रेम की भावना आएगी कहाँ से? इसका बीज कहाँ पे पड़ता है? और जब हम होम स्कूलिंग करेंगे तो हम बच्चे को इसमें से अलग नहीं रख सकते। ये उसके व्यक्तिगत विकास के लिए बहुत बड़ी चीज़ है। वैसे ही स्पिरिचुअल जो उसमें अगर आध्यात्मिक मार्ग में अगर उसको आगे बढ़ना हो, आगे चल के कुछ करना हो तो कल्चरल हेरिटेज हमारा इतना रिच है, उसमें से उसका होना चाहिए। उसके साथ में उसको जोड़ना, जो संस्कृति के साथ में जो उसका जो जुड़ाव है, ये सारी चीज़ों के बारे में जानकारी, सिर्फ़ जानकारी नहीं, जानकारी तो मिल ही जाएगी, लेकिन उसका एक्सपोजर मिलना चाहिए एक्सपेरिमेंटल लेवल पे। तो ये काम हमको बड़ा ध्यान से और बड़ा डेलिकेटली करना पड़ेगा कि कहीं हम बायास ना हो जाए, उसका कहीं ओवर बम्बार्डमेंट ना कर दें तो ये सोच समझ के करना पड़ेगा, लेकिन इसको छोड़ नहीं सकते। तो इसके लिए इसको यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं कि इसको छोड़ नहीं सकते हमारे प्रोग्राम में से, और इसको बहुत लाइटली भी नहीं ले सकते, ये बहुत ही सीरियस मामला है। कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट, अब ये competitive environment generally home schooling में कम होता है, और ऐसा ज़रूरी भी नहीं है कि कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट होना चाहिए, लेकिन एक जनरल ऐसा अंडरस्टैंडिंग है कि अगर हमें अपने आप को इम्प्रूव करना हो तो या तो हमें वो अवेयरनेस होनी चाहिए कि हमें इम्प्रूव करना हो और टारगेट ओरिएंटेड इम्प्रूवमेंट का काम हम करते रहें। लेकिन अभी हर बच्चे में इतनी समझ हो या ना हो, पेरेंट्स में भी इतना समझ हो या ना हो कि उसको कैसे किया जाए, तो कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट होगा तो वो काम आसानी से हो सकता है। तो भले ही इतना इंटेंस कंपटीशन नहीं कि जितना स्कूल में होता है, क्योंकि वो कई बार अच्छा भी नहीं होता हमारे बच्चों के लिए, लेकिन फिर भी बिल्कुल ही कॉम्पिटिटिव ना हो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो बीच का रास्ता हमें निकालना पड़ेगा और इसको भी छोड़ नहीं सकते, इसके बारे में सोचना पड़ेगा। फिर अप्रोप्रिएट रिसोर्सेज इकट्ठा करना पड़ेंगे। तो जो स्पेशलिस्ट टीचर्स होते हैं, तो या तो हमको हायर करना पड़ेगा, या जो पेरेंट्स लोगों की टीम होगी उसमें से हम लोगों को टीचर्स बनना पड़ेगा, अपना खुद का ट्रेनिंग वो सब आगे आएगा। उसी तरीके से इक्विपमेंट्स इकट्ठा करने पड़ेंगे, लेबोरेटरी। तो हमें अगले साल पूरा का पूरा क्या क्या करना है बच्चों के साथ में, उसका पूरा प्लानिंग साल शुरू होने के पहले के तीन महीने में। जैसे कि अगर सपोज हम ऐसा डिसाइड करते हैं कि फ़र्स्ट जून से हमारा एकेडमिक ईयर शुरू होगा होम स्कूलिंग का, तो उसके तीन महीने पहले ये सारा का सारा काम निपट जाना चाहिए। सोचने विचारने का, प्लानिंग का, सब रिसोर्सेज इकट्ठा करने का वगैरह वगैरह सब कुछ तीन महीना पहले।
तो सोचने का काम तो छह महीना पहले शुरू करना पड़ेगा तो तीन महीना पहले सब इकट्ठा हो जाएगा। और उसके बाद में फिर जब वो, उसकी जब ज़रूरत पड़ेगी तो एक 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 करके हम उसका उपयोग कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में प्लानिंग का काम तीन महीना पहले पूरा हो जाना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप जब करोगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि तीन महीना नंबर जो बार बार मैं बोल रहा हूँ उसका इंफेसिस कितना ज़्यादा क्यों है। दो महीना पहले क्यों नहीं, एक महीना पहले क्यों नहीं, तीन महीना पहले सब खत्म हो जाना चाहिए। Okay so you have to be ahead in planning for the next year और उसका मतलब ये नहीं कि plan कर लिया, उसके बाद उसमें कुछ चेंजेस नहीं होने वाले। क्योंकि जैसे जैसे आपका एकेडमिक ईयर शुरू होगा नए नए प्रॉब्लम्स आएँगे नई नई चैलेंजिंग सिचुएशन आएगी, उसके हिसाब से you will have to improvise कह रहे ये सोचा तो था, लेकिन ये तो ये हो गया और इसके बारे में तो सोचा नहीं था, अब क्या करें? तो तुरंत उसका सोल्यूशन ढूंढना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें होने वाली है। शुरू के एक दो साल के बाद में then you will become kind of more comfortable शुरू के एक दो साल बड़ी दिक्कत आती है। क्लासरूम का अरेंजमेंट करना पड़ेगा तो क्लासरूम आपको ढूँढने पड़ेंगे कहाँ पे बच्चों को इकट्ठा किया जाए और उस हिसाब से फिर पूरा ग्राउंड स्पोर्ट्स ग्राउंड्स वगैरह क्लब्स वगैरह, ये सब का सोचना पड़ेगा। फिर जो nationally and internationally recognise certifications होते हैं, उसके बारे में आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे कि अभी इंडिया में सेवन स्टैंडर्ड की एग्ज़ाम पास करना बहुत ज़रूरी है तो ही एट स्टैंडर्ड में आपको एडमिशन मिलेगा और वो उसके बिना आपको मिलेगा ही नहीं। सिक्स फिफ्थ सिक्स वगैरह का तो निकल जाता है, लेकिन सेवन का नहीं होता। तो सेवन्थ का एग्ज़ाम कहाँ पे दिलवाएँगे और उसके लिए बच्चों को कैसे तैयार करेंगे, ये सब काम होना चाहिए। उसका ना फिर आगे के जितने भी होते हैं, जब इलेवंथ ट्वेल्थ के लिए हमको बच्चों को अलग से तैयार करना पड़ता है, ताकि जब वो मेन स्ट्रीम यूनिवर्सिटी में जाएँगे तो उनको दिक्कत ना आए कॉम्पिटिटिव वगैरह वगैरह। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। और आप कौन सा प्रोग्राम चुन रहे हैं, स्टेट गवर्नमेंट वाला चुन रहे हैं या सीबीएसई कर रहे हैं, वो भी सब आपको सोचना पड़ेगा। ये सब छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन इवेंचुअली इसमें से कुछ भी छोड़ नहीं सकते। ये सारा काम करते करते पेरेंट्स लोगों को ये भी देखना पड़ेगा कि उनके खुद के लिए भी टाइम निकालें, क्योंकि उनकी भी, उनका भी जीवन जीना है उनको। हमको हमारा जीवन बच्चों के लिए सेक्रीफाइस नहीं करना, सेक्रीफाइस जैसा कुछ करना ही नहीं है एक्चुअली। जो भी कुछ है सबको साथ में लेके चलना। तो इस तरह से आयोजन करना पड़ेगा, आपकी टीम को इस तरह से डेवलप करना पड़ेगा कि होम स्कूलिंग का काम सभी पेरेंट्स में इस तरह से डिवाइड हो जाए कि हर एक पेरेंट को अपनी खुद की लाइफ जीने के लिए, अपनी हॉबीज के लिए, अपना आगे डेवलपमेंट के लिए, ग्रोथ के लिए जो समय मिलना चाहिए वो समय निकाल सकें। जैसे अभी बच्चा स्कूल जाता है तो जो फ्री समय आपको जो मिलता है, फ्री टाइम, उसी तरीके का शायद उतना सारा ना भी मिले, शायद मिल भी जाए अगर आप ठीक से आयोजन करें तो, तो वो आपको अभी भी मिलना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अभी हमने होम स्कूलिंग सिर पे लिया हुआ है तो अभी हमारे पंद्रह साल गए पूरे के पूरे, ऐसा नहीं है। Okay, if you plan properly you can do very well.
आपका जो प्रोग्राम होना चाहिए, वो एज यूनिवर्सल कॉम्प्रिहेंसिव और फ्लेक्सिबल होना चाहिए जितना कि उसको कर सकें। ये सभी शब्द यूनिवर्सल कॉम्प्रिहेंसिव फ्लेक्सिबल बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉम्प्रिहेंसिव तो इसलिए कि आगे चल के आपका बच्चा क्या बनने वाला है वो हमको मालूम नहीं है। किसी भी फ़ील्ड में जा सकता है। तो अभी से तो डिसाइड कर नहीं सकते। हम ऐसा नहीं बोल सकते कि हमारे बच्चे को तो इंजीनियर बनाना है तो उसको हिस्ट्री पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, लैंग्वेज पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। या हम यूँ भी नहीं बोल सकते कि हम तो हमारे बच्चे को चार्टर्ड अकाउंटेंट बनाना चाहते हैं, उसको फिजिक्स केमिस्ट्री की ज़रूरत नहीं है। हमको कुछ भी मालूम नहीं है। तो हमको हर सब्जेक्ट जिसका की ज़रूरत पड़ने वाली है आगे चल के वो प्रोग्राम में रखना पड़ेगा कैरिकुलम में। So it should be very comprehensive and very flexible. कभी भी किसी सब्जेक्ट को कम या ज़्यादा करना हो या इस साल की जगह अगले साल, पिछला वाला अगला वाला अभी लेना हो, ये सब प्रोविज़न उसमें होना चाहिए। और यूनिवर्सल का मतलब है कि बहुत ज़्यादा टाइट कंपार्टमेंट वाला प्रोग्राम नहीं होना चाहिए और उसका कुछ ऐसा पॉलिटिकल या कोई रिलीजियस रुझान वाला नहीं होना चाहिए। बच्चों को हमको अभी से ये बम्बार्डमेंट नहीं करना है कि इस धर्म में हमको या इस पंथ के हिसाब से हमको सब कुछ सोचना और समझना है। कोई भी धर्म, पंथ वगैरह, कोई भी विचारधारा ये एजुकेशन सिस्टम में नहीं आनी चाहिए। ये सारा काम हमें बच्चों पे छोड़ना चाहिए कि जब वो बड़े होंगे, जब मैच्योर्ड एडल्ट बनेंगे, तब वो अपना खुद का जो भी कुछ उनको ठीक लगता है वो अपना निर्णय लेंगे कि उनको क्या सही लगता है। तो ये यूनिवर्सल होना चाहिए, यूनिवर्सल कि आगे चल के बच्चा कुछ भी अडॉप्ट कर सके, किसी भी धर्म के बारे में सोच सके, किसी भी विचारधारा के बारे में सोच सके, किसी भी संस्कृति के बारे में सोच सके, इतना यूनिवर्सल होना चाहिए। उसको पहले से ऐसा टारगेटेड नहीं करना चाहिए कि उसको इसके अलावा कोई दिखाई ही ना दे। ये बहुत बड़ा धोखा हो सकता है उसके साथ में, आगे जाके बहुत बड़ी दिक्कत भी खड़ी हो सकती है। ओके, ये सब जितने भी धर्म और जितने भी पंथ और जितने भी ऐसी सीमित संकुचित विचारधाराएँ हैं जो कि अपने अलावा किसी और के बारे में सोच ही नहीं सकते, उसके बारे में बातचीत चल रही है, उसका नॉलेज एजुकेशन लिमिटेड एक्सपोजर देना चाहिए, लेकिन पूरा का पूरा प्रोग्राम उस पर आधारित नहीं होना चाहिए। टेलर मेड, ये सबसे बड़ा एडवांटेज है। आपका जो होम स्कूलिंग का प्रोग्राम होगा, it can be tailor made to your requirement. आपके बच्चों को जैसा चाहिए एग्जैक्टली वैसा वाला प्रोग्राम बनाया जा सकता है। Cost effective, of course it will be very cost effective, क्योंकि जो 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 इतना हमको जो पैसा खर्च करना पड़ता है उसके बहुत कम पैसे में ये काम हो सकता है। तो उसके बारे में पूरा का पूरा बजटिंग करनी पड़ेगी। जैसे कि बिजनेस चलाते हैं और पूरा बजटिंग करना पड़ता है, उस तरीके से इस एक्टिविटी का भी पूरा बजटिंग करना पड़ेगा। मुझे मैंने आपको बताया था ना कि तीन महीना पहले सब तैयार हो जाना चाहिए, उसकी शुरुआत छह महीना पहले करनी पड़ेगी। वो इसके लिए कि अगले साल का पूरा का पूरा प्रोग्राम करने के लिए कितनी कॉस्ट होने वाली है और वो पैसा आएगा कहाँ से। अगर उतना नहीं आने वाला तो फिर कम में कैसे चलाएँगे? ये सब पूरे निर्णय लेने पड़ते हैं। तो मैनेज करने का काम, जो मैनेजमेंट का जो काम है, वो उसमें ये सब आता है। तो जो मैंने आपको जो चार वर्ड्स बताए थे conceptualize plan organize and manage तो ये ये अलग अलग जो फ़ंक्शंस होते हैं, सब होते हैं। और हर एक पेरेंट को उसमें कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा अलग अलग तरीके से। प्रोटेक्टिव एंड कंट्रोल्ड तो आपका जो एनवायरनमेंट होगा, वो काफ़ी प्रोटेक्टिव होगा, क्योंकि बच्चों को गलत चीज़ें का एक्सपोजर तो मिलने ही नहीं वाला, क्योंकि होम स्कूलिंग चल रही है और कंट्रोल्ड होगा, आप जो चाहेंगे वही होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव और आइसोलेटिंग नहीं होना चाहिए। प्रोटेक्टिव ओवर प्रोटेक्टिव नहीं होना चाहिए और आइसोलेटिंग जैसा मैंने आपको बताया कि किसी एक ही तरह की विचारधारा, एक ही तरह की संस्कृति, एक ही तरह का धर्म या पंथ, उस हिसाब से हमको बच्चों को ट्रेन नहीं करना। यूनिवर्सल होना बहुत ज़रूरी है, ताकि आगे जाके वो अपना निर्णय लेके कुछ भी डिसाइड कर सके उसको क्या करना अब ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तीनों के तीनों ये ब्लू कलर्स में आपको दिखाई देंगे। होम स्कूलिंग का सबसे बड़ा एडवांटेज ये तीन चीज़ें हैं। पहला पॉइंट ये वाला है। You can add what is important and essential तो जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और जो ज़रूरी है, जो कि स्कूल कैरिकुलम में नहीं है, ऐसी चीज़ों को आप होम स्कूलिंग में इंक्लूड कर सकते हैं, जो कि उनको स्कोप नहीं है, क्योंकि वो अपनी सिस्टम के हिसाब से चलते हैं, उसकी वो मर्यादा है। यहाँ पे वो मर्यादा नहीं और कुछ चीज़ों का एग्ज़ाम्पल आपको मिलेगा अभी तीसरे पॉइंट में। दूसरी चीज़ आप ये कर सकते हैं you can remove what is unnecessary unnecessary किसको बोलते हैं? Something which is neither important nor essential उसको हटाओ प्रोग्राम में से निकालो। वो wastage of time money energy सब कुछ। वो आपको निर्णय लेना पड़ेगा कि ऐसा क्या होता है। ऐसी कुछ कुछ चीज़ें होती है जिसको सचमुच में निकाला जा सकता है। और तीसरी चीज़ add whatever else could be important but not essential तो इंपॉर्टेंट तो बहुत है, महत्वपूर्ण, लेकिन अगर नहीं होगा तो भी चल जाएगा, जैसे कि अभी चल रहा है, स्कूलों में ये कुछ नहीं होता। लेकिन अगर आपके पास में पैसा है, समय है, अगर आप कर सकते हो तो इन सब्जेक्ट्स को भी इंक्लूड कर सकते हो। और उसकी एक लिस्ट मैंने बनाई हुई है, बहुत छोटी सी लिस्ट है, जस्ट आपको एक एग्ज़ाम्पल मिले उसके लिए। हम हमारे बच्चों को सातवीं, आठवीं क्लास से आयुर्वेद की ट्रेनिंग दे सकते हैं। ओके? और ये मैं बिल्कुल अतिशयोक्ति नहीं कर रहा हूँ। सचमुच में अपनी खुद की हेल्थ के बारे में आयुर्वेद, जो कि बहुत ही सेफ़ साइंस है, इंडिया का खुद का अपना साइंस है, हेल्थ साइंस, और कई साल पुराया, पुराना आजमाया हुआ साइंस है, और उसको एकदम सरल भी बनाया जा सकता है और कॉम्प्लेक्स भी। तो जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है उसमें उसको ट्रेनिंग अलग अलग दी जाती है। हो सकता है कि आगे जाके जब वो आयुर्वेदिक कॉलेज में जाए तो उसको ऑलरेडी बहुत सारा मालूम है, और ये अगर उसको मालूम पड़ना शुरू हो जाए एट द एक्सपीरियंशियल लेवल, तो उसकी हेल्थ में ज़बरदस्त सुधार आ सकता है, शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक तीनों के तीनों लेवल पर, फ़िज़िकल, मेंटल एंड इमोशनल। इसके लिए आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज में जाने की ज़रूरत नहीं है, ये सब स्कूलों में भी सिखाया जा सकता है।
और ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है एज एन इंजीनियर कि मैंने जब आयुर्वेद का स्टडी किया तो मुझे तो यही लगा कि स्कूल में क्यों नहीं पढ़ाया है सब हमको। इतना ज़बरदस्त लाभ मुझे उसका हुआ था। फिर कुकिंग, खाना बनाना। मुझे अभी पिछले कुछ साल से मैंने खाना बनाना सीखा, अभी बहुत सारी चीज़ें में तो मास्टरी भी हो गई है, लेकिन जब भी कभी खिचड़ी वगैरह बनाते हैं, सब्ज़ी वगैरह बनाते हैं तो इस बात का बड़ा अफसोस होता है कि कॉलेज के ज़माने में इतना बेसिक भी सीख हमको आता नहीं था। अगर एक सिंपल खिचड़ी, सब्ज़ी ये सब चीज़ें बनाना आता होता तो कितना सारा समय बचा होता, कितना सारा पैसा बचा होता और कितना ढंग का खाना मिला होता, लेकिन आता ही नहीं था क्योंकि कोई सिखाने वाला ही नहीं था, या सिखाने वाला था लेकिन हमने नहीं सीखा, ऐसा बोल सकते हैं। और अगर बच्चों को ये सब चीज़ें शुरुआत से ही सिखा दी, बच्चे जब सात आठ साल के होते हैं तभी से उनको इन सब चीज़ों की ट्रेनिंग दे दी जा सकती है, खाना बनाने की। और वो जब वो इलेवेंथ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आएगा तो, तो पूरा का पूरा शेफ बन जाएगा, इतना स्किल उसको हो सकता है। और ऐसे बच्चों को मैं खुद जानता हूँ कि जिनको खाना बहुत अच्छा बनाना आता है, अभी ग्यारहवीं बारहवीं में ही है एक्चुअली। फ़ूड और न्यूट्रिशन के बारे में उनको जानकारी होगी, कम से कम इतना तो मालूम होना चाहिए कि कौन सी चीज़ खाने से हमको फायदा होगा और कौन सी चीज़ खाने से हानि हो सकती है। अभी वो सबका नाम नहीं ले सकते, लेकिन आप खुद ही विचार करके देखिए, इमेजिन करके देखिए कि बहुत सारे खाने के ऐसे पदार्थ होते हैं बड़े हानिकारक होते हैं, लेकिन वो बच्चों को कोई ट्रेन नहीं करता, स्कूल में कोई उसके बारे में बातचीत नहीं करता, और होम स्कूलिंग में हम उसके बारे में उनको बड़े डिटेल में बता सकते हैं। उसी तरीके से जिन जिन खाने पीने की चीज़ों से फायदा होता है वो भी उनको बता सकते हैं। उनको ऐसा प्रयोग भी करवा सकते हैं कि भाई चलो एक हफ़्ते के लिए हम अभी इसी डाइट पर रहेंगे, इस तरह से खाना पीना करके देखते हैं, उनको बड़ा मजा आएगा। और ऐसे बच्चों को मैं जानता हूँ कि जिनके मदर फादर ने ये सब करवाया, उनको बड़ा अच्छा लगा। लोकल हर्ब्स, हमारे आसपास की जो हर्ब्स होती है कि हमारे आसपास में किस तरह की औषधियां हैं, हम उसको जाने, औषधियों की बात जाने दीजिए, आजकल के ज़माने में वर्ल्ड की जो मेल पॉपुलेशन है उसमें फिफ्टी परसेंट को तो शायद ये भी नहीं मालूम कि छिलके के बिना की मूंग की दाल और तुअर की दाल में कौन सी कौन सी दाल है, उनको फर्क करना ही नहीं आता। बिना छिलके की मूंग मूंग की दाल और बिना छिलके की तुअर की दाल, उन दोनों के बीच में डिफ्रेंशिएट करना भी लोगों को नहीं आता। वो हर्ब के बारे में क्या जानेंगे आप सोचिए। तो हमारे आसपास में जो हर्ब्स हैं उसका नॉलेज अगर बच्चों को हो जाए तो कई सारी बीमारियों का इलाज खुद भी कर सकते हैं। ये बात अलग है कि नहीं करना चाहिए, लेकिन उनको अंत प्रेरणा तो होनी शुरू हो कि भाई बुखार है तो चलो तुलसी खा ली, और अगर ये है तो वो खा लिया, और ये है तो वो किया, प्रयोग करके देखना शुरू किया, उनको रिजल्ट मिलने लगेगा। And it is life science. Performing arts, जिसके बारे में बड़ा लिमिटेड एक्सपोजर बच्चों को स्कूल में मिलता है। जैसे कि अगर हमारे बच्चे को डांस में इंटरेस्ट है तो वो जो इंडिया में जो क्लासिकल डांस की जो पूरी ट्रेनिंग होती है विशारद वगैरह लेवल पे जाने के लिए या म्यूजिक वगैरह के लिए, वो सब स्कूलों में नहीं मिलती। और ये हम चाहें तो हमारे होम स्कूलिंग के प्रोग्राम में ही इंक्लूड कर सकते हैं, ताकि by the time Our child is out of the school, वो ये सब पूरा सर्टिफिकेशन कंप्लीट हो जाए उसका। टाइम भी बचेगा और दो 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 जगह करना नहीं पड़ेगा। अभी जैसे स्कूल में अलग करेगा और ये क्लास में जाके अलग करेगा, ये तो एक ही बार में सब कुछ हो गया। और हो सकता है कि आगे चल के डांस में और बहुत आगे कुछ काम कर जाए। उसी तरीके से drawing, painting, acting, story writing. Story writing के लिए स्कूल में कोई ट्रेनिंग ही नहीं होती और it is such a big skill और such an important skill actually, and I wish I had that skill. कई बार मैं ऐसा सोचता हूँ। Poetry, nobody teaches poetry in school. थोड़ा बहुत इधर उधर चलता है लेकिन कोई सीरियस मामला नहीं है, ये किया जा सकता है एक्चुअली चाहे तो। Gardening, farming, this is again gem, ये हर एक बच्चे को आना चाहिए। गार्डनिंग कैसे की जाए, अगर गार्डन है तो, अगर फार्म है तो फार्मिंग कैसे की जाए। अगर उसको ये सब आ जाए तो अपना खुद का सब्जी भाजी खुद उगा के खा सकता है। मुझे तो कुछ भी आता नहीं था। सन 2010 के बाद में मैंने गार्डनिंग वार्डनिंग सब पूरा सीखा। उसके बाद में मैंने इतना सारा सब्जी भाजी उगाया कि मुझे खुद को आश्चर्य हुआ after 2010 at the age of 50 probably. और ये सब पहले से सीखा होता तो कितना सारा उगा के खाया होता। तो ये बच्चों को सिखाया जा सकता है, बहुत एफर्टलेसली सिखाया जा सकता है। आप सोचिए कि हमारे जो किसान होते हैं उनका एजुकेशन लेवल क्या होता है? कुछ भी नहीं होता। दुर्भाग्य से बेचारों को कुछ एजुकेशन नहीं मिल पाता, बहुत सीमित मिलता है जो भी कुछ मिलता है। तो अगर वो लोग ये काम कर सकते हैं तो हमारे बच्चे कितना काम कर सकते हैं पढ़ाई के साथ साथ में। और उसमें से तो इट इज लाइफ साइंस, तो उनको तो प्रयोग करते करते खाने पीने को भी मिलेगा और भी ज्यादा उनको जोश आएगा। फोटोग्राफी, तो फोटोग्राफी जैसी चीज मैंने इसलिए रखी कि wild photography is a huge career prospect today. तो ये सब चीजें बड़ी आसानी से सीखी जा सकती है, जो कि मैंने ट्राई किया था जब मैं अपने कॉलेज में था, तो मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगा and I learn heaps of photography, जो कि जनरली करिकुलम में कहीं होता ही नहीं है, ना स्कूल में ना कॉलेज में, but I learn it and I enjoyed it. Plumbing, अब ये प्लम्बिंग मैंने इसलिए डाला हुआ है कि आपको लगा कि ये सब क्या, तो प्लम्बिंग इसलिए है क्योंकि भाई इस प्रोग्राम में न्यूजीलैंड, जर्मनी, यूके, यूएसए वाले लोग भी हैं और वहां पे प्लम्बिंग वगैरह के लिए किसी प्लम्बर को कोई बुलाता नहीं है, खुद ही काम करते हैं सब, इतना एक्सपेंसिव होता है। तो इंडिया वाले क्यों नहीं करते भाई? इंडिया में भी अगर हम सीख लें कि प्लम्बिंग का काम कैसे करने का, तो हम भी कर सकते हैं। तो इसलिए डाला हुआ है। प्लम्बिंग है, छोटा मोटा घर का इलेक्ट्रिकल का काम करना हो, कुछ भी, ये सारा का सारा काम बच्चों को सिखाया जा सकता है और वो हायर सेकेंडरी तक पहुंचते पहुंचते तो इसमें एक्सपर्ट हो जाएगा इन सब चीजों में। उसका मतलब ये नहीं कि वो आगे जाके प्लम्बिंग करेगा, उसका मतलब ये है कि ये सब चीजें बड़ी आसानी से सोच पाएगा, कर पाएगा और इसके आगे का उसका दिमाग चलने लगेगा। कोडिंग, ये जो प्रोग्रामिंग वगैरह है आज के जमाने में चलता है, बच्चे लोग बड़ी आसानी से सीख सकते हैं। स्कूल में बहुत लिमिटेड उसका एक्सपोजर होता है। कैड, जितने भी computer aided design and computer aided graphics होती है, उसका पूरा का पूरा अलग फील्ड है, बहुत ही लिमिटेड इसका काम स्कूल में होता है, जो कि स्कूल लेवल पे सीखा जा सकता है।
अभी भी कई ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे ऐसा लगता है, अभी खैर मेरा तो अभी सिक्सटी ईयर प्लस हो गया है, लेकिन मैंने जो भी कुछ स्कूल कॉलेज में पढ़ाई की थी, उसमें कुछ कुछ सब्जेक्ट ऐसे थे जो मुझे अभी भी समझ में नहीं आया एक्चुअली। और मैंने सोचा कि शायद अभी इतना सारा गूगल पे इंफॉर्मेशन मिलता है, इतना बढ़िया ग्राफिक्स और विजुअल मिलने लगा है, तो उसको जाके देखते हैं, खास करके एटॉमिक थ्योरी वगैरह के बारे में। तो वो अभी मुझे करना है और ये सब ऑलरेडी अवेलेबल है लोगों के लिए। तो इसका सब पूरा साइंस जो है, I am not talking about the availability of the visuals, I am talking about developing that kind of graphics. ये सब काम बच्चे कर सकते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो होम स्कूलिंग में ऐड की जा सकती है अगर आप कर सकें तो। फिर एक और बहुत ही महत्वपूर्ण बात, अगर हम होम स्कूलिंग शुरू करते हैं और आगे जाके कोई इतनी बड़ी दिक्कत आती है कि हमको होम स्कूलिंग बंद करना पड़ता है, तो बच्चे लोगों को फिर से मेन स्ट्रीम स्कूलिंग में उसको हम भेज पाए कि नहीं भेज भेज पाएँगे, इसका ध्यान रखना बहुत जरूरी है। तो होम स्कूलिंग करते करते कन्वेंशनल जो स्कूलिंग होती है उसमें जो प्रोग्राम चल रहा होता है और आपके प्रोग्राम में इतना बड़ा गैप नहीं होना चाहिए कि उसको ब्रिज ना कर पाए। कम से कम कुछ महीनों में या एक साल के अंदर वो गैप ब्रिज हो जाए तो बच्चे का एक साल से ज्यादा वेस्ट नहीं होगा। इसलिए ये सोचना बहुत जरूरी है। देखिए, होम स्कूलिंग के लिए हमको जो डिसीजन लेना है वो भावनात्मक डिसीजन नहीं है, इमोशनल नहीं है, बहुत ही सोच विचार के लिया गया रैशनल डिसीजन होना चाहिए। इसके लिए ये बातचीत चल रही है कि एग्जिट पॉलिसी, कि अगर हमसे ये नहीं हुआ तो क्या, वो भी पहले ही सोच लेना जरूरी है। तो ये सारी चीजें जो हमने डिस्कस की, ये आपकी तैयारी के लिए कि हमको अपने आप को कैसे तैयार करना है। अब कुछ और चीजें, so do we really know what our child's future is going to be like? ये एक क्वेश्चन है जो आपको अपने आप को करना चाहिए कि आपको अपने तो जवाब तो आएगा कि भाई नहीं मालूम है, तो नहीं मालूम है तो ठीक है, लेकिन अगर मालूम करने जाएँगे तो आपको मालूम पड़ेगा, तो शायद नहीं मालूम पड़ेगा, क्योंकि जो भविष्य आने वाला है उसकी कल्पना भी हम नहीं कर सकते, ऐसा वाला भविष्य आने वाला है। फॉर एग्जाम्पल, अगले 40-50 साल के अंदर एक ऐसा भविष्य आने वाला है कि जिसमें मरना बहुत मुश्किल हो जाने वाला है। ठीक है, मरना बहुत मुश्किल होने वाला है, मतलब अगर कोई चाहे कि मुझे मरना है तो बहुत डिफिकल्ट है काम। अगर आप सोचिए कि किसी का हार्ट अटैक ही नहीं हो, और अगर हार्ट अटैक हो तो एक ऑक्सिलरी हार्ट जो है उस बाजू में चलने वाला दूसरा वाला ऑटोमेटिकली चालू हो जाए तो हार्ट अटैक के कारण मरने वाले लोग बंद हो जाए। और हार्ट अटैक से कितने लोग मरते हैं आपको मालूम है? आधे से ज्यादा लोग तो उसी कारण मरते हैं। तो अगर हार्ट अटैक से मरना ही बंद हो जाए तो कितना ज्यादा आयु बढ़ जाएगा आपका। ऐसे भी लोग बात प्रेडिक्ट कर ही रहे हैं कि अगले 50 से 100 साल में हमारी उम्र दुगनी होने वाली है। तो अभी जो 70 टू 80 ईयर्स है उसमें से 150 साल तक जीने के लिए पूरे पूरे चांसेस हैं। और ये जो नैनो टेक्नोलॉजी चल रही है, जिसका अभी ये इतना सारा इवोल्यूशनरी वर्क चल रहा है, इसके कारण आगे चल के जो काम होने वाला है मेडिकल साइंस में और जो हाईटेक मेडिसिन के ऊपर जो रिसर्च चल रहा है, इन सबका मिला जुला जो इफेक्ट होने वाला है हमारे हेल्थ के ऊपर, it is we are going to live very long.
और उसके लिए बच्चे को तैयार करना है। अभी एजुकेशन के समय भी और एजुकेशन के बाद में उसको इस दुनिया में सर्वाइव होने के लिए भी। तो उसके पास में ऐसा हुनर होना चाहिए, ऐसी स्किल होनी चाहिए, ऐसी योग्यता होनी चाहिए कि वो दुनिया में टिका रहे लंबे समय तक। एक ऐसा जमाना आने वाला है कि जब सेवेंटी ईयर की एज में रिटायर होने के बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। क्योंकि सौ सौ साल वाले लाइन में से ही पड़े हुए हैं बहुत सारे। आप अगर सत्तर साल की उम्र में रिटायर हो गए तो सत्तर साल से सौ साल की उम्र तक तीस साल आप करोगे क्या? सोच के देखिए, तीस साल तक आप करोगे क्या? तो इसके लिए, ऐसे भविष्य के लिए बच्चों को हमें तैयार करना है, जिसके लिए कि आज का स्कूलिंग सिस्टम भी कुछ सोच नहीं रहा। Education system is not thinking about all these things so keep this in your mind कि बच्चों के भविष्य के साथ में हमको खिलवाड़ नहीं करना, सीरियसली होम स्कूलिंग करनी है और एक ऐसा ऐसा व्यक्ति हमको समाज में लाना है कि जो सौ साल तक अगर ज़िंदा रहे तो पूरी तरीके से हेल्थ, हेल्दी और फंक्शनल रहे। इस तरह से हमको सोचना। फिर उसकी पर्सनैलिटी, उसका एप्टीट्यूड, उसके बारे में भी सोचना पड़ेगा, क्योंकि कुछ बच्चे इतने कॉम्पिटिटिव होते हैं कि उनको स्कूल वाला जो एनवायरनमेंट है वो जम जाएगा, और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं अवेयरनेस वाले के बिना कॉम्पिटिशन के भी वो आगे बढ़ सकते हैं। होम स्कूलिंग उनके लिए बहुत बढ़िया रहेगा, उसको खुद का टाइम चाहिए, स्पेस चाहिए। तो बच्चे की पर्सनैलिटी और एप्टीट्यूड का टेस्ट होता है, वो करवाइए और देखिए कि आपके बच्चे की पर्सनैलिटी और एप्टीट्यूड कैसा है, और उस तरीके से प्रोग्राम को बनाइए और होम स्कूलिंग में भी उसको उस तरह से प्रोग्राम में इंट्रोड्यूस कीजिए। और आपके बच्चे के लिए कौन सा एजुकेशन सिस्टम सबसे बढ़िया सूटेबल है वो आप चूज कीजिए। स्टेट वाला है, सीबीएसई वाला है, और दूसरा जो भी कुछ आपको ठीक लगता हो इन बिटवीन वाला। Possibility of a twin inning career path, अभी ये तो आपने कभी सुना ही नहीं होगा। ट्विन इनिंग्स कैरियर पाथ क्या होता है, अभी ये खैर मैंने खुद ने सोचा हुआ वर्ड है। अभी जैसे कि एक ऐसा जमाना आने वाला है और जो बच्चे अभी आज दस साल से कम उम्र वाले हैं, ये उन लोगों की बातचीत चल रही है। ओके, उन लोगों के जीवन में ये क्षण आने ही वाला है, वो सौ साल तक जिंदा रहने वाले हैं। और करीबन साठ साल की उम्र में, सत्तर साल की उम्र में अगर वो रिटायर हो जाते हैं तो उसके बाद में उनको दूसरी इनिंग शुरू करनी पड़ेगी, कुछ दूसरा काम करना पड़ेगा। वो दूसरा काम क्या करेंगे, ये सब चीजें अभी से ही सोचनी चाहिए ताकि उसके लिए तैयारी कर सके। बहुत लंबी सोच की बात चल रही है, शायद ना भी हो पाए, लेकिन आइडिया इस दिमाग में रहना चाहिए कि ऐसा होने वाला है, ये समय आने ही वाला है। एक्चुअली हम उसी समय में अभी चल रहे हैं, ऐसा माने तो भी सही है। Okay, two innings future, already we are into that future, कि जिसमें लोगों को अपना मेन करियर वाला जो है वो कमाने के बाद में, सब रिटायर होने के बाद में घर पे बैठने वाला टाइम आता है, उसी समय उनको दूसरा करियर शुरू करना पड़ेगा। उतना इंटेंस नहीं, उतने घंटे काम भी नहीं करेंगे शायद, लेकिन फिर भी you know अपने आप को क्रिएटिवली ऑक्यूपाइड रखने के लिए, थोड़ा रोज का खर्चा निकल जाए उतनी आमदनी के लिए, इस तरह से हमको सोचना पड़ेगा।
अब कुछ कंसर्न्स के बारे में बात करते हैं। What are the areas of concerns at school which encourage home schooling कि कई बार बच्चे लोगों को हमको स्कूल में से निकाल के और होम स्कूलिंग में कराना है, वो हमको मन में जो विचार आते हैं वो क्यों आते हैं? तो उसके दो चार कारण हैं। सबसे बड़ा कारण तो ये है कि spending time learning things not necessary बहुत सारी ऐसी चीज़ें सीखने में टाइम वेस्ट हो जाता है बच्चों का, जिसकी उसको कुछ ज़रूरत ही नहीं पड़ने वाली। ये एक बहुत बड़ा कारण है, जिसके कारण हम और ये सब चीज़ें हम होम स्कूलिंग में से निकाल सकते हैं। फिर ओवरली कॉम्पिटिटिव इतना कॉम्पिटिटिव होता है कि कुछ बच्चों के लिए बड़ा डिप्रेसिव वातावरण क्रिएट कर देता है। हर एक बच्चे को कॉम्पिटिटिव वातावरण नहीं चाहिए, उसको अपने हिसाब से चाहिए, उसकी क्षमता के अनुसार उसको कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट देना पड़ता है। और स्कूल में तो क्या है कि it is a system, सबको एक ही जैसा रहता है, तो उसमें उसको जो प्रेशर होता है टू परफॉर्म, वो प्रेशर के कारण उसको आगे जाके और भी दिक्कत हो सकती है। इसके कारण लोग जनरली एक तरह से आप ये भी मान सकते हो कि होम स्कूलिंग के फायदे क्या हैं, तो ये सब फायदे हैं, या कन्वेंशनल स्कूलिंग से क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं, तो ये सब प्रॉब्लम्स है। इस तरह से उसको देखा जा सकता है। तो बच्चे के ओवरऑल डेवलपमेंट के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, उसके ग्रोथ के ऊपर इफेक्ट पड़ता है अगर ओवरली कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में रहेगा तो। और आज यही वाला माहौल है, इसी कारण बहुत सारे बच्चों को दिक्कत हो रही है, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकते। ओवरली एकेडमिक, ओवरली एकेडमिक का मतलब है कि एकेडमिक पढ़ाई के अलावा और बाकी किसी भी चीज पे इतना ध्यान नहीं दिया जाता जितना कि देना चाहिए। इवेल्युएशन सिस्टम, और इवेल्युएशन सिस्टम सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। अभी आप देखिए आजकल के स्कूलिंग सिस्टम का जो इवेल्युएशन सिस्टम है वो मार्क्स बेसिस है कि जिसका जितना ज़्यादा मार्क्स आएगा वो उतना ज़्यादा इंटेलिजेंट और उतना ज़्यादा आगे चलेगा। उसको इससे कोई लेना देना नहीं है कि उसको लर्निंग हुआ कि नहीं हुआ। जैसे जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होती हैं उसमें हाई स्कोर के लिए आपको जिस तरह से तैयारी करनी पड़ती है उसमें आपको समझ में आया कि नहीं आया वो इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको याद होना चाहिए और स्पीडली आपका जवाब आना चाहिए, और ये काम किया जा सकता है। तो स्कूल में आपको कितने मार्क्स आए हुए हैं उस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, क्योंकि उसी के ऊपर से बच्चे का परफॉर्मेंस, उसी के ऊपर से टीचर का परफॉर्मेंस और उसी के ऊपर से स्कूल का परफॉर्मेंस इवेल्युएट किया जाता है। और बच्चे को कितना लर्निंग मिला है इसके बारे में किसी को पता नहीं है। जैसे मुझे खुद को भी आज, आज की तारीख में भी कई सारी चीज़ों के बारे में मालूम नहीं है जो मैंने स्कूल में पढ़ा हुआ था, और कई सारी चीज़ें तो ऐसी थी कि जो मुझे seventh eighth nine tenth standard में क्लियर हो जानी चाहिए थी, वो कॉलेज में जाने के बाद जब फिर से पढ़ाई की तब जाके क्लियर हुई। लेकिन पहुँच गए थे इंजीनियरिंग कॉलेज में किसी भी तरीके से, क्योंकि मार्क्स तो आ गए थे लेकिन समझ में नहीं आया था। तो ये समझ में आना बहुत जरूरी है, उससे हमारा विकास होता है। और ये काम होम स्कूलिंग में बहुत अच्छे से हो सकता है। वो जो हमारा जो कन्वेंशनल स्कूलिंग है, it is marks based evolution evaluation system.
फिर ये तो बोलने की ज़रूरत ही नहीं है कि there is lack of personalised attention वहाँ पे हर एक बच्चे के ऊपर तो कोई ध्यान देने वाला है नहीं वहाँ पे। इतने सारे बच्चों की क्लास होती है, वो तो जितना हो सके उतना ही दे सकते हैं टीचर। उनका भी आ, उनकी भी मर्यादा है, लिमिटेशन है, उस हिसाब से उनको चलना पड़ता है। होम स्कूलिंग में ये प्रॉब्लम नहीं है, we can pay individualised attention. किसी बच्चे को ज़्यादा समय की ज़रूरत पड़ती है तो ज़्यादा देंगे, किसी को कम की पड़ती है तो कम देंगे। जैसे न्यूजीलैंड जहाँ पे कि मैं रहता हूँ, यहाँ पे जो लोग, जो बच्चे थोड़े स्लो होते हैं, जिनको थोड़ा धीरे धीरे समझ में आता है, उनका एक अलग से ग्रुप बना दिया जाता है उसी क्लास के अंदर, और उनको ज़्यादा टाइम दिया जाता है उसी सब्जेक्ट को सीखने के लिए, और टीचर भी उसके पीछे ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं ताकि वो बच्चों, जो बाकी के जो बच्चे हैं उनके उन, उनके साथ में वो लोग आ जाएँ, स्पीड अप हो जाए। तो ये सारी चीज़ें होम स्कूलिंग में की जा सकती है। और इसका इफेक्ट मतलब कि हर जगह पे होता है, इवन स्पोर्ट्स, जैसे स्पोर्ट्स में भी, जैसे एकेडमिक्स का तो हुआ ही, जैसे स्पोर्ट्स में भी और बाकी के सब एक्टिविटीज में भी अगर इंडिविजुअलाइज अटेंशन बच्चों को मिलता है तो उनका बहुत ज़्यादा विकास हो सकता है। And too expensive, good quality education is very expensive, that is why we want to withdraw our kids from normal schooling, और उसका होम स्कूलिंग अगर करेंगे तो खर्चा थोड़ा कम हो जाएगा, लेकिन बहुत कम तो शायद नहीं होगा, लेकिन रीजनेबल हो जाएगा। फिर ये भी कारण है जिससे हमको बच्चों को स्कूल में भेजने में दिक्कत आती है, है ना। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो गलत आदतें हैं उनको पड़ जाती है वहाँ पे, फिर वो पूरी ज़िंदगी उनको उसको दूर नहीं कर सकते। Bullying is very big problem, arrogance. कई बार बच्चे लोग जब स्कूल में मिलते हैं तो सोशलाइजिंग होती है, तो इंटर क्लास सोशलाइजेशन चलता है। जैसे मिडिल क्लास वाले हायर क्लास वाले बच्चों के साथ में सोशलाइज करते हैं। अब जैसे हायर क्लास का कोई बच्चा है, इकोनॉमिकल क्लास की बात चल रही है, सोशियो इकोनॉमिक क्लासेस, तो उसका उसमें पैसा ज़्यादा होगा, और अगर वो सही बच्चा है तो ठीक है, लेकिन अगर कोई गलत तरीके का बच्चा निकल गया तो वो एरोगेंट उसका बिहेवियर अगर हुआ तो वो एरोगेंस हमारा बच्चा भी सीख सकता है। उसी तरीके से ड्रग्स वगैरह का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है स्कूल में, सब पूरी दुनिया में, ओके, हर जगह पर यह बहुत बड़ा प्रॉब्लम, और इंडिया में भी है। ऐसा मान के मत चलें कि इंडिया में प्रॉब्लम नहीं, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है स्कूल लेवल पर, उसमें से हम बचा सकते हैं बच्चों को। फॉल्टी लाइफस्टाइल, बच्चे लोगों को बहुत ही गलत लाइफस्टाइल का एजुकेशन स्कूल में मिल जाता है। कुछ भी खाओ, कुछ भी करो, वो पढ़ाते बहुत जरूर है कि ये नहीं खाना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, लेकिन उनका एक्सपीरियंशियल लेवल पे कुछ भी एक्सपोजर नहीं मिलता। तो उसके लिए ये फॉल्टी लाइफस्टाइल जो है वो उसकी शुरुआत जो है वो बच्चों की स्कूल से ही होती है, और ये काम हम होम स्कूलिंग में बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी लाइफस्टाइल का ट्रेनिंग बच्चों को स्कूल में ही दे सकते हैं ताकि आगे जाके सीखना ही नहीं पड़े।
ओवर स्पेंडिंग वही सब गलत आदत है फ़ैशन वगैरह। जैसे कि बच्चे लोगों को पंद्रह सोलह साल की उम्र तक ब्रांडेड कपड़े, ब्रांडेड शूज़ वगैरह नहीं पहनना चाहिए, क्योंकि इंडिया में बच्चों को मालूम नहीं होता। तो वो बच्चे छोटे होते हैं तभी से उनको ब्रांडेड चीज़ों की आदत लग जाती है। बहुत ज़्यादा मेकअप करो, बहुत ज़्यादा ये करो, दो सौ रुपये वाला ही हमको तो बटरफ्लाई यूज़ करने का हेयर के लिए ये वो, ये सब गलत आदत उनको पड़ जाती है। तो ये ये आदत में से हम उनको बचा सकते हैं। स्कूलों में पढ़ने वाली गलत आदत है, इसमें से बचाया जा सकता है। पोटेंशियल बेनिफिट्स के बारे में मैं ज़्यादा चर्चा नहीं करूँगा, वो आप खुद सोचिए और उसको सोचने के लिए मैंने आपको बहुत सारे पॉइंट्स भी दे दिए हैं। लेकिन दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट कि जो कन्वेंशनल स्कूल होता है, उसमें system is in charge, you are not in charge, teacher is also not in charge, okay, the system is in charge. Health जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है, उन्होंने जो सिस्टम बनाई होगी उसके हिसाब से सारा का सारा काम चलेगा और उसके हिसाब से हमको सिंक्रोनाइज होके अपना जो भी कुछ हमको चाहिए उसमें से प्राप्त करना पड़ेगा। लेकिन होम स्कूलिंग में यू आर इन कंट्रोल. तो अगर आपने सब कुछ ढंग से किया तो आपके बच्चे के लिए बहुत ही बढ़िया वाला लर्निंग एनवायरनमेंट क्रिएट हो सकता है, और अगर आपने कुछ गलत की तो सब कुछ अपने बच्चे को भुगतना पड़ेगा। तो दोनों ही तरफ से प्रॉब्लम अच्छा भी हो सकता है, खराब भी हो सकता है, लेकिन you are in control, that is a very big advantage. तो जितना ज्यादा अच्छी तरीके से आप plan करेंगे, organize करेंगे, उसको जितने अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट करेंगे, उसको manage करेंगे, उतना ज्यादा बढ़िया रिजल्ट आपको उसमें से मिल सकता है, जो कि कन्वेंशनल स्कूलिंग में नहीं मिलेगा। And there is an improved learning environment. जो लर्निंग एनवायरनमेंट है वो कैसा होगा, अभी जो हमने पिछले जो दो स्लाइड देखी, what are the concerns at the school, वो सब के सब इसमें से गायब हो जाएगा। उसकी तरफ आपको ज्यादा ध्यान ही नहीं देना पड़ेगा। अभी जो जो पहले वाला जो मैंने आपको बताया था कि जो जो ड्रग्स का प्रॉब्लम है और दूसरा सब प्रॉब्लम है और वो ओवर स्पेंडिंग का, लाइफ स्टाइल, ये सब चीज़ों के बारे में सोचने की जरूरत ही नहीं। और ये इसमें बहुत सारा टाइम पेरेंट्स का जाता है, बच्चे लोग जो स्कूल में जा रहे होते हैं। तो बाकी का आप खुद सोचिए कि होम स्कूलिंग के क्या क्या बेनिफिट्स हैं। अभी तक जो जो मैंने बताया उसके ऊपर से खुद ब्रेन स्टॉर्मिंग कीजिए तो आपको मालूम पड़ेगा। और ये भी सोचिए कि कन्वेंशनल स्कूलिंग के क्या क्या एडवांटेजेस हैं, और फिर उसको वे करके देखिए कि आपको किस रास्ते पे जाना सही लगता है। How to prepare yourself, तो उसके लिए टाइम चाहिए, एनर्जी चाहिए और ट्रेनिंग चाहिए। तो अभी आपने अगर डिसाइड कर लिया है कि आपको होम स्कूलिंग करना है, तो सबसे पहले तो आपको देखना पड़ेगा कि आपको उसमें समय कितना है, और आपके जैसे बहुत सारे पेरेंट्स लोगों का टीम बना के काम करना पड़ेगा, तो सभी लोगों को बैठ के पहले तो टाइम के बारे में सोचना पड़ेगा, कौन कितना टाइम कमिट कर रहा है, उसके लिए एनर्जी प्रिजर्व करनी पड़ेगी, उसके लिए सबको तैयारी करनी पड़ेगी। You have to train yourself in different subjects, which is going to be take going to take lot of time actually, लेकिन इट इज पॉसिबल, बहुत अच्छे से किया जा सकता है।
Mentor, this is another thing. जब भी कभी होम स्कूलिंग शुरू करें, always think about a mentor for your program. Mentor कौन होना चाहिए? एक ऐसा टीचर होना चाहिए जिसको कि कई सालों का स्कूल का अनुभव हो और होम स्कूलिंग की तरफ जिसका रुझान हो, थोड़ा इंक्लिनेशन भी हो, और अगर रुझान ना हो तो कम से कम बिल्कुल अनबायस तरीके से आपको गाइड कर सके कि स्कूलिंग सिस्टम में क्या-क्या हो रहा है, तो उस तरह से आप भी अपने सिस्टम में सब कुछ कीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में सोच के देखिए। मैंने अभी जितने भी होम स्कूलिंग वाला लोगों का देखा हुआ है, उसमें जनरली किसी के पास में मेंटर वगैरह नहीं होता, लेकिन जैसे बिजनेस मेंटर्स होते हैं वैसे हमको होम स्कूलिंग के लिए भी मेंटर ढूंढना चाहिए। और आपको ऐसे बहुत सारे अच्छी क्वालिटी के टीचर्स मिलेंगे, बीएड वाले, एमएड वाले, या खास करके जो बीएड एमएड का जो टीचिंग का जो जो कॉलेज होता है, एजुकेशन कॉलेज में जो लोग टीचिंग कर रहे होते हैं, उन लोगों के पास में भी मार्गदर्शन ले सकते हैं। एजुकेशन कॉलेज में, एजुकेशन कॉलेज का मतलब है कि जहाँ पे बीएड एमएड की ट्रेनिंग मिलती है, टीचर लोग बनते हैं जहाँ पे, ओके, उन लोगों को पढ़ाने वाले जो टीचर होते हैं वो लोग basically they are working with the education system, so they know everything about the education system, के एजुकेशन सिस्टम को कैसे बनाया जाता है और किन चीज़ों का क्या महत्व होता है, कहाँ पे कितना फ्लेक्सिबिलिटी होता है, सब चीज़ें। तो ऐसे किसी व्यक्ति को एज ए मेंटर अगर आप ढूंढते हो और हमेशा उसको अपने साथ में रखते हो, भले उसके लिए आपको कुछ पैसा देना पड़े, हो सकता है कि वो फ्री में काम करने को तैयार हो जाए, तो आपका काम बहुत ही ईजी हो जाएगा। So always think about a mentor for your home schooling program. Everything, cultural से लेके एकेडमिक से लेके और उसको मैनेज करने से लेके plan करने से लेके बजटिंग से लेके सब कुछ वो आपको मदद करेगा। अब जब आप उसको organize करोगे तो जो बेसिक बेसिक चीजें हैं वो तो आपको ध्यान में आई जाएगी, वो तो इतना इंपॉर्टेंट मतलब डिस्कशन करने से है नहीं, लेकिन just as a pointer curriculum बनाना पड़ेगा, एज ग्रुप में बच्चों को डिवाइड करना पड़ेगा, जैसे कि pre primary, primary, secondary, higher secondary, और ये जो जर्मनी और न्यूजीलैंड, यूके, यूएस वाले जो हैं उन लोगों के लिए कॉलेज, जैसे कि इलेवेंथ, ट्वेल्थ और थर्टीन स्टैंडर्ड के बच्चे लोगों को कॉलेज वाला ग्रुप कहा जाता है, तो उसको अलग से कर दिया। फिर ड्यूरेशन ऑफ क्लासेस, कब कब कितना कितना, किस स्पीड में हमको एजुकेट करना है बच्चों को, स्कोप ऑफ नया नया क्या क्या सिखाया जा सकता है, ये सब कुछ आपको organize करना पड़ेगा। This is called organizing the program. Human resources, कुछ टीचर्स तो आपके पेरेंट्स ग्रुप में से ही बन जाएँगे, सब लोग जो अपना आ, कौन सी कौन सी स्पेशलिटी आप देख लीजिए तो आपको मालूम पड़ेगा कि कौन कौन पेरेंट किस किस सब्जेक्ट को ले सकता है, फिर जो बच गया उसके लिए you can always hire teacher from outside. लेकिन जहाँ तक हो सके पेरेंट्स में से ही अगर टीचर बन जाते हो तो बहुत ही अच्छा रहेगा। That is the ideal for home schooling. बाहर से टीचर लाना तभी कि जब उसके बिना न चलने वाला हो तो ही।
लर्निंग स्पेस, कहाँ पे क्लास करनी है उसको जरा सोच लीजिए। और जनरली एक ही जगह पे फिक्स्ड हो तो ज़्यादा अच्छा। एक ग्रुप, जैसे एक एज ग्रुप के बच्चे लोगों का क्लास एक ही जगह पे होना चाहिए, दूसरे वाले का दूसरी जगह पे, ऐसा पूरा अलग अलग organize होना चाहिए। लर्निंग एड्स एंड मटेरियल, कौन सी कौन सी चीज़ों की जरूरत पड़ने वाली है, जैसे व्हाइट बोर्ड और ये जो पेन वगैरह तो बेसिक हो गया, उसके अलावा और क्या क्या चीज़ चाहिए होती है वो सब के बारे में भी सोचना पड़ेगा। हर जगह पे all types of classes, whether it is education class जो एकेडमिक वाला है, या फिर आपका डांस क्लास है, या फिर स्पोर्ट्स है, जो हर जगह आपको सब पूरा material and teaching aids, learning aids इकट्ठी करनी पड़ेगी। अब चैलेंजेस क्या क्या आ सकते हैं? अर्ली हिकअप्स, कहाँ पे आपको दिक्कतें आ सकती है शुरुआत में? तो सबसे पहले दिक्कत तो यही आएगी कि आ सकती है कि जो आपको जितने लोग चाहिए और जो समझदार लोग चाहिए उतने सारे समझदार लोग शायद आपको एकदम से ना मिल पाए, और अगर मिल भी जाए तो उनके बीच में जो हार्मोनी डेवलप होनी चाहिए ताकि वो एज ए टीम काम कर सकें, वो एकदम शुरुआत में ना भी हो। तो बहुत सारा काम तो हमको शुरुआत में इसके ऊपर करना पड़ेगा कि पेरेंट्स लोगों को how to work as a team, तो उनको अलग से ट्रेनिंग करनी पड़ेगी इंटरपर्सनल स्किल का, कि हम एक दूसरे के साथ में मिलके काम कैसे करें, क्योंकि वो तो कभी किया ही नहीं, तो अभी वो करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, वो ऑटोमेटिक होने भी नहीं वाला। नहीं तो बिना काम के पॉलिटिक्स और झगड़े इतने होंगे कि वो आपका होम स्कूलिंग साइड में, और ये अलग ही प्रॉब्लम खड़ा हो जाएगा। तो आप लोगों को एक दूसरे के साथ में काम करना सीखना पड़ेगा। तो शुरुआत में डिफिकल्टी वहाँ आती है, अच्छी भावना से शुरू तो कर दिया, लेकिन प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज आएगी, human ego will come into the way, और उसके कारण प्रॉब्लम्स आएंगे। तो वो ये, ये ध्यान में रखना पड़ेगा। और ये प्रॉब्लम ना आए उसके लिए प्लानिंग जितना अच्छा होगा, प्रिपरेशन जितनी अच्छी होगी, उतना प्रॉब्लम कम आएगा। शुरुआत में lack of enthusiasm in fellow parent, अभी कुछ पेरेंट्स में एंथुसियाज्म ज़्यादा होगा, किसी में कम होगा। कई बार ऐसा होता है कि मम्मी और डैडी दोनों में इक्वल एंथुसियाज्म नहीं होता, मम्मी को ज़्यादा एंथुसियाज्म है, डैडी को नहीं है, तो उसका इफेक्ट जब वो तो दोनों के दोनों आएंगे तो वो वहाँ पे दिखाई देगा। तो धीरे धीरे करके जैसे जैसे रिजल्ट मिलेगा, then people will get enthusiastic about the whole program. तो जिन लोगों को ज़्यादा नॉलेज है, इंफॉर्मेशन है, those who are very energetic, they need to look after the people who are little bit low in energy. फिर नया नया एनवायरनमेंट है, अभी बच्चे लोग स्कूल में पढ़ रहे थे, वहाँ पे एक अलग एनवायरनमेंट था, अभी एकदम से नया हो गया, तो वो एक थोड़ा सा ट्रांजिशन टाइम लगता है, कुछ बच्चों को थोड़ा सा शॉक भी लग सकता है, तो वो you have to do the counselling part over there, और धीरे धीरे एक आध एक साल के अंदर वो सब नॉर्मलाइज हो जाता है। फिर again coming back to the point, okay, अगर कभी जरूरत पड़ी कि बच्चे को होम स्कूलिंग में से निकालना पड़े और वापस कन्वेंशनल स्कूल में डालना पड़े, तो उसके लिए तैयारी रखिए। और the gap between home schooling curriculum and the conventional schooling curriculum should not be too big. अगर है तो भी उसको कैसे ब्रिज किया जा सके उसका तैयारी रखना चाहिए।
शुरू के एक दो साल में जनरली रखना चाहिए, क्योंकि अगर जम गया बच्चे को स्कूल तो फिर कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर नहीं जमता होम स्कूलिंग तो एक दो साल में मालूम पड़ जाएगा। Concept school just to introduce, ये लास्ट पॉइंट है हमारा, एक जस्ट अगर किसी को नहीं मालूम हो तो। This is very much applicable to eleventh and twelfth standard. Generally eleventh और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में क्या होता है कि इंडिया की बात चल रही है, इंडिया में this is about India now. Generally बच्चे लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तैयारी करना चाहते हैं, इलेवन ट्वेल्थ का स्कोर भी अच्छा चाहिए, तो जो स्कूल की एक्टिविटीज़ होती हैं, जो जनरल कल्चरल एक्टिविटी हो या दूसरी स्पोर्ट्स वगैरह, उसमें जनरली वो लोग पार्टिसिपेट कम करते हैं या नहीं करते, उसमें अननेसेसरी टाइम भी बहुत वेस्ट हो जाता है। तो भी आजकल ये कॉन्सेप्ट स्कूल्स निकले हुए हैं। This is just like the tuition classes. It is just like the tuition class which prepares you for the final exam and for the competitive exams, but they don't care about other cultural activities. तो उसमें होता क्या है कि जैसे हमारे बच्चे स्कूल में भी जाएँगे, फिर घर पे आने के बाद में ट्यूशन क्लास में भी जाएँगे, तो पूरा दिन उनका उसी में चला जाता है। लेकिन अगर वो कॉन्सेप्ट स्कूल में जाते हैं तो they take care of their entire syllabus, their preparation for the competitive exams, preparation for the final exams and पूरा सर्टिफिकेशन, सब कुछ एग्जाम एग्जाम सब कुछ वही, they take care of everything. तो बच्चों का टाइम बहुत सारा बच जाता है। तो दो साल के लिए अगर हमने बच्चों को कॉन्सेप्ट स्कूल में डाला तो बहुत बड़ा नुकसान भी नहीं है, उसका उसका जो कैरियर बिल्डिंग के लिए जो दो साल चाहिए वो भी उसको मिल गया, उसके बाद में फिर वापस जो करना है वो कर सकता है। और ये भी पॉसिबल है कि कॉन्सेप्ट स्कूल में रखेंगे तो उसका तीन चार घंटा रोज बचने वाला है, उस तीन चार घंटे में बाकी का एक्टिविटीज कर सकता है अगर वो चाहे तो। तो जिसको ये सोचने वाली चीज है। जैसे कई बार ऐसे लोग सोचते हैं कि अगर बच्चों को स्कूल में नहीं रखेंगे तो वो सब मिस आउट करेगा, लेकिन इलेवंथ और ट्वेल्थ में तो वैसे भी मिस आउट करने ही वाला, अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने वाला है तो। तो जस्ट सोचने के लिए यह पॉइंट मैंने यहाँ पे रखा हुआ। Now the last two things, carefully evaluate your capabilities before making a decision. Again, this is not an emotional decision, not at all. Okay? भावनाओं में बह के डिसीजन नहीं लेना है, ये निर्णय नहीं लेना है कि चलो अभी बच्चों को निकाल लेते हैं स्कूल में से क्योंकि वहाँ तो बहुत खराब चल रहा है और घर पे ही पढ़ाएँगे, जो होगा देखा जाएगा। नहीं नहीं, नहीं, ऐसा मत कीजिए। ये बच्चे के भविष्य को खराब करने वाली चीज़ है। अपनी खुद की क्षमता को पहले जांचिए कि आप कितना इसमें लगा सकते हैं, टाइम, एनर्जी, इनपुट, एफर्ट्स वगैरह वगैरह, और कितने लोग आपके साथ में ऐसे हैं जो इसमें आपका सहयोग दे सकते हैं। उसको थोड़ा सोचिए, दो चार छः महीना साल भर उसको जरा उसका फिजिबिलिटी स्टडी कीजिए, और फिर लगता है कि कर सकते हैं तो धीरे धीरे करके शुरू करके देखिए। अब दूसरा एक पॉइंट, डेस्टिनी। कई बार हमको ऐसा लगता है कि हमारे बच्चे को बहुत अच्छा वातावरण मिले, उसके लिए क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, और हमको ही बहुत सारा स्ट्रेस हो जाता है। तो देखिए, ऐसा है कि बात तो सही है कि हमको हमारे बच्चे के लिए बहुत अच्छा वातावरण तैयार करना चाहिए, देना चाहिए, बात भी अच्छी है, आइडिया भी अच्छा है, परिणाम भी अच्छा निकलेगा, लेकिन अभी हम जिस दुनिया में रह रहे हैं उसके बारे में भी हमको सोचना पड़ेगा, वो भी एक हकीकत है, it's a reality, the kind of world we live in. तो जो बच्चा हमारे यहाँ पे पैदा हुआ है ऐसा किताबों में मैंने पढ़ा हुआ है कि when a soul decides to take a birth generally the soul evaluates कि मुझे किस लाइफ में जाना है। वो खुद ही वहाँ से देखता है कि मुझे इस लाइफ में जाना है, इसमें जाना है, इसमें जाना है, और वो चूज़ करता है कि मुझे इस लाइफ में जाना है। तो अगर मृत्यु लोक में आया हुआ है, पृथ्वी को मृत्यु लोक कहा जाता है तो मृत्यु लोक में आया हुआ है तो सोच समझ के ही आया हुआ कि यहाँ पे क्या झेलना पड़ने वाला है। तो इतना ज़्यादा मायूस होने की ज़रूरत नहीं है कि आपके बच्चे को स्कूलिंग सिस्टम में से जाना पड़ेगा और इतना हार्डशिप, वो सोच समझ के ही आया हुआ। और अभी हमारे जो पूर्वज थे, अगर वो कहीं पे बैठे होंगे ऊपर तो वो भी अभी सौ सौ आँसू बहा रहे होंगे कि ये क्या दुर्दशा हो गई है बच्चों की, हमारे मतलब हम लोगों की। तो हमको ऐसा नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है। जो भी कुछ है सब ठीक ठाक चल रहा है, समय और काल के अनुसार सब कुछ ठीक चल रहा है, ओके। अब वो बच्चे को उसमें से मिलेगा। अगर हम होम स्कूलिंग ना कर पाए, उसकी बातचीत चल रही तो हमको बहुत निराश होने की ज़रूरत नहीं है। जितना हम दे सकें बच्चों को अपना टाइम दीजिए। आप ऐसा सोच के देखिए कि बच्चा आठ महीने के लिए, आठ घंटे के लिए स्कूल जाता है और वो भी महीने, साल भर में दो सौ दिन स्कूल जाता है। तो अगर बच्चा आठ घंटे स्कूल जाके बिगड़ सकता है तो सोलह घंटे घर पर रह के सुधर भी सकता है है कि नहीं? सोचने वाली चीज़ है। तो आपको ये सोचना चाहिए कि अगर हम बच्चे को होम स्कूलिंग ना करा सकें तो निराश होने की जगह कुछ बीच का रास्ता निकाला जाए। इसके लिए यह डेस्टिनी वाला पॉइंट है, okay. The child has chosen to take birth in your house. आपने उसमें कुछ भी नहीं किया, वो उसने डिसाइड किया हुआ, he has chosen, okay, and he knows आगे क्या क्या आने वाला है, और वो उसके हिसाब से उसका जीवन चलेगा और उसमें से उसका जो भी कुछ आत्मविकास होने वाला वो होगा और फिर आगे जो गाड़ी चलने वाली होगी वो चलेगी। तो आपको भी निराश होने की जरूरत नहीं है, बच्चे लोगों के लिए भी कुछ नेगेटिव नहीं होने वाला, सब कुछ ठीक ठाक होने वाला। So I really wish you well in your expedition. इसको तो एक्सपेडिशन ही बोल सकते हैं क्योंकि बहुत बड़ा चैलेंजिंग काम है होम स्कूलिंग। और अगर आपको कभी भी कहीं पे गाड़ी अटकती है तो you can always talk to people who have experience, you can always call me. मेरा इतना एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन मेरा जहाँ पे भी कनेक्शन होगा वो मैं आपके साथ में शेयर करूँगा। गुजरात में खास करके जो बड़ी बड़ी सिटीज़ हैं, जामनगर, राजकोट, अहमदाबाद, बड़ौदा और सूरत, वहाँ पे एक बहुत बढ़िया होम स्कूलिंग का काम चल रहा है। एक ऑर्गेनाइजेशन है, वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन, सही पेरेंट्स लोगों ने मिलकर शुरू किया है। और वो मुझे मालूम नहीं है कि वो बहुत अच्छा है कि नहीं और उससे अच्छा भी कुछ अवेलेबल है कि नहीं, लेकिन उनका मैंने काम देखा तो मुझे काफ़ी ठीक लगा। उसके बारे में अगर किसी को जानकारी चाहिए तो मुझसे कही है, मैं पर्सनल लेवल पे उनका फ़ोन नंबर वगैरह आपके साथ में शेयर कर सकता हूँ, ठीक है। So thank you very much once again for participating in this lecture and I really wish कि आप जो जिस अपेक्षा से इसमें आए थे आपकी अपेक्षाएँ पूरी हुई होगी, और अगर उसमें कुछ पूर्ति नहीं हुई, जैसा कुछ रह गया हो, you can always talk to me, you know, on a personal level. You can always uh, contact me through WhatsApp. So wish you well and thank you.